स्टाइब करते हैं मारन एक सब्सक्राइब और昨व फ़स्ट वर्िन्युट चैप्टेर और इस चैप्ट्र का नाम पोई प्रीटेज़ा है हमारा लेट चैप्टर है कि सर लीवरेज का मीनिंग क्या होता है अगर हम सिंपल सब्दों में बात करें तो इजी सर इजी का मतलब हम कम एफट लगाके बहुत कम एफट लगाके हम जादा से जादा आउटपुट निकाल पाएं और यह हम terns में finance के बात कर जाएं जैसे आपका सेल्स जो है वो सो रूपए का है और मेरा profit गो है वह मान लेते हैं दस रूपए का है हमारा sales कितने का था 100 रूपए का और profit कितने का था 10 रूपए का अगर मेरा sales हूं 150 रूपए तो मेरे अगर 500 को कितने परसंट का इंक्रिमेंट लग गया लेकिन प्रॉफिट मेरा हो गया प्रॉफिट कितना हो गया सीथा 10 से 20 अब देखो दोनों में डिफरेंस है हमारा से इंक्रिमेंट कितना लगा 50% लेकिन profit में कितना increment लग गया हमारा profit में कितना increment लग गया हमारा voice not clear echo आ रही है voice तो increase तो कर दूँगा लेकिन echo sound है यह दिखते दे रहे एको सब्भ्र छूभ है को।ा और बन कि देखना पड़ेगा है चलो अभी देखो रिकॉर्डिंग नो डाउट आपको रिकॉर्डिंग ठीक मिल जाएगा पता नहीं क्या इश्यू आ रहा है है थीक है है अब ठीक है आप ठीक है बच्चे अब ठीक है एक पर इसे बैटर है क्या है इ drinks on iтеx कि अभी और चलो कुई बात नहीं साठ बर देतने हैं ठीक है तो मैं क्या lers था हाज है हमारा chapter है leverage financial management का अभी आपने एक mind से एक दिमाग निकाल दीजिए कि हम financial management पढ़ रहे हैं और एक दिमाग निकाल दीजिए कि हम एक subject पढ़ रहे हैं आप ये देखिए कि मेरे कुछ एक सवाल है उस सवाल का दीरे दीरे आपको पता है वो बस मैं आपसे पूशता जाओं आप जवाब देते जाएगा आपको पता चल जाएगा कि what is मतलब कि हम सीखने क्या वाले है सिंपल सी बात है subject दिमाग से निकाल दीजिए एक हम college की पढ़ाई कर रहे हैं ये सब चीज़े दिमाग से निकाल दीजिए मेरा concern है एक word है leverage और ये English word है और हम commerce में इसके easy word से जाना ज ये percentage के terms में कि हमारा sales कितने percent बढ़ गया comment में भी बच्चे बताएंगे आप भी बताएंगे जो बच्चे offline है कि हमारा sales कितने percent बढ़ गया तो जवाब है सर 100 से 150 हुआ तो हमारा 50% हमारा क्या बढ़ गया सर इसके बाद हमारा profit कितना है 10 रुपए और 10 रुपए से हमारा profit कितना हो गया 20 रुपए हो गया तो आप मुझे जवाब दीजिए कि हमारा profit कितने percent बढ़ गया तो जवाब होगा मैंने easy क्यों बोला अब देखिए हमने sales को बढ़ाने में effort कितना लगा है 50% लेकिन profit बढ़ने में effort कितना लगा मतलब उतना effort नहीं लगा लेकिन profit बड़ी तेजी से बढ़ गया सेम इसको हम समझते हैं जैसे आप simple सी बात है कम effort जैसे कि chapter के theme ही यह है अगर आप इस point को अगर देखते हैं तो बड़ा easily समझ में आ जाएगा जैसे आपने यह देखिए आपने कभी ने कभी यह game play किया होगा अगर खेला है यह game तो ठीक नहीं तो देखा होगा अगर कोई यहाँ पे बहुत कमजोर सा इंसान बिठा दिया जाए और यहाँ पे कोई ताकतवर इंसान बिठा दिया जाए और दोनों को अगर individual बोला जाए कमजोर इंसान को कि भाई ताकतवर इंसान को बहुत मोटे इंसान को उठाओ गोद में तो नहीं उठाओ सकता हो क्यों नहीं उठा सकता उसकी कैपसिटी नहीं है लेकिन कुछ टेकनीक्स लगाने से वह कर सकता है आपने यह सी सौ वाला गेम देखा होगा जिसके अंदर अगर एक कमजूर इंसान भी इदर बैठ जाए तो इस साइड अगर हेल्थी इंसान भी कोई बैठा हो तो वह इसको उ यह नहीं ज्यादा है लेकिन यह इसको उठा सकता है गेम तो यह ही चलेगा इक बार यह उठाएगा अगर एक ही उठाके बैठ जाएगा तो यह को उठा सकता है कम effort लगाएगा एफट मतलब power कम लगेगा और यह उठा सकता है त्सीप हमारा leverage reward को लिया गया है leverage का मतलब है कम effort और ज्यादा result effort कम है और result कितना मिल गया कम effort result ज्यादा अब देखिए यहां पे अगर आप देखते हैं यहां पे जो मैं बता रहा था effort sales में कितना लगा 50% और profit में 100 यानि profit आपका result ही है हर business के लिए profit क्या है result है और हर business के लिए एक market में समान को बेचना क्या है effort है effort उसने 50% का मारा बढ़ाने के लिए लेकिन result में उसको कितना मिल गया 100% मिल गया तो ऐसे situation में देखा जाए 100% मिल गया भी बच्चे कह रहे हैं voice clear नहीं आरी थोड़ी बहुत अभी भी नहीं आरी clear चलो अभी देखते हैं ज्यादा लंबी class में सूचा था डेट दो गंटे के लूँगा लेकिन थोड़ी class लूँगा अब थोड़ा सा manage कर लेजी आज आज बस हम आगे देखते हैं सर leverage में क्या है इसके अंदर आपको समझाने की कूसिस गया है तीन पॉइंट से बोला गया है आपको एक तो degree of leverage को जब कभी भी हम चेक करेंगे ना answer देंगे न डिग्री से answer देंगे तो एक तो हमारा operating leverage operating leverage एक है हमारा financing leverage और एक है हमारा combined leverage एक है हमारा operating leverage एक है हमारा फाइनेंसिंग लीवरेज और लास्ट हमारा कमबाइन यह तीनों लीवरेज सीखना है ओपरेटिंग का रिलेशन किस से होता है सर फिक्स कॉस्स से अभी आपको कुछ ज्यादा बात है समझ में नहीं आएगी जब मैं एक्जामपल और मैं उनका में स्टेट्मेंट बनाऊंगा सब कुछ समझ में आ जाएगा इसका होता है इंट्रस से इसका रिलेशन है इंट्रस से अभी ना भी समझ में मैं सरफ एक बना देता हूं ताकि आपको और जो इसका होता है उसका दोनों से होता है फिक्स कॉस्स से भी और प्लस इंट्रस को मिल आके निकालते हैं अब चलिए आप सभी को जो पता है मुस्की बात कर लेते हैं आपके सामने मैं एक स्टेट्मेंट बनाने जा रहा हूं और यह स्टेट्मेंट पूरे फानेंशल मेनेजमेंट के चैप्टर में बहुत इंपॉर्टन डॉल प्ले करेगा और वह स्टेट्मेंट आपने पहले कभी न कभी बनाया हुआ ऐसा नहीं कि फॉर्स नाइम देखेंगे हैं इसको सबसे पहले ना हम सेल्स लिखते हैं मान लिया जाए हमने यहां सेल्स लिखा अब सेल्स में से हम माइनस कर देते हैं सर्वेरियेबल कॉस हम सेल्स में से क्या माइनस कर देते हैं सर्वेरियेबल कॉस अगर sales में से हम variable cost निकाल देना हूँ और variable cost को आज के बाद मैं बोलूँगा VC तो हमें जो result मिलता है उसको बोलते हैं contribution उसको क्या बोलते हैं हम contribution तो अगर आप sales में से variable cost को minus कर देंगे तो उसको क्या बोला जाएगा sir contribution ठीक है अब इसमें से हम क्या minus करेंगे sir इसमें से हम minus कर देंगे fix cost इसमें से minus कर देंगे हम fix cost जब आप fix cost को minus कर दोगे तब आपको मिलता है EBIT कई book में कई बार colleges में आपको सुनने को मिलेगा PBIT EBIT E का मतलब earning होता है B का मतलब before और I मतलब interest और T मतलब tax profit before interest and tax या फिर earning before interest and tax खेक है तो क्या procedure है सबसे पहले हमारा sales में से variable cost minus करेंगे तो क्या निकलता है contribution उसके बाद fix cost minus करेंगे तो क्या आएगा EBIT अब जाके हम minus कर देते हैं इसमें से interest अब इसमें से अगर हम interest को minus कर दें तो फिर जो हमें result निकलेगा उसको हम बोलेंगे EBT या PBT अब अगर इसमें से हम minus कर दें sir tax इसमें से क्या minus कर दें sir tax तो हमें एक result मिलता है that is PAT या फिर EAT PAT या EAT अब जो PAT EAT हमारा निकल गया इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं टेक्स हमने minus नहीं क्या ना भी EBIT EBIT टेक्स उपर आएगा यह नीचे आएगा चल थोड़ा उपर नीचे हो गया इसको ले जाते हैं यहाँ यह थोड़ा उपर इसका amount यह ठीक है अब जो EAT और यह PAT जो निकला है अब इसको PAT भी बोल देते हैं EAT अब इसको एक example से समझ लेते हैं मैं ना एक side में column ट्रो कर देता हूँ और यहाँ पर एक अपना ही example ले लेते हैं उस example से समझ मान लेते हैं मेरा sales जो है वो 1000 रुपए का है ठीक है और मेरा variable cost जो है वो 400 रुपए है तो अब जो मेरे पास result आया वो कितना आया इस 600 को क्या नाम देंगे हैं contribution सिंपल से बात है अब इसमें से हम minus करेंगे fix cost that is मान लेते हैं 200 रुपए सर यह fix cost भी questions में given होगा और variable cost भी question में given होगा और sales भी question में given होगा लेकिन sales में भी in terms of unit हो सकता है in terms of amount हो सकता है तो अगर हम sales की बात करें तो sales अगर in terms of unit हुआ तो बड़ी simple सी बात है आपको हमेशा जो sales रखना है वो in terms of rupees रखना है अगर unit हुआ तो unit into में per unit आपका जो भी होगा cost उससे multiply कर देंगा per unit selling price per unit selling price से multiply कर देंगा अगर मैंने कहा 5000 unit है 10 रुपए का एक है तो बताओ sales कितना है आप बोलोगे 5000 into में 50,000 रुपए की sales ठीक है इसको क्या नाम देंगे profit before interest and tax अब बारी आ गई interest की सर अगर interest की हम बात करें तो interest मैंने मान लिया 100 रुपए अब सर इंटरस कैसे निकाला जाएगा इंटरस कैसे निकाला जाएगा या तो आपका interest निकालने की बात करते हैं इंटरस कैसे निकाला जाएगा दो तरीके से हो सकता है interest या तो गीवन हो सकता है आपको question में या फिर आपको percentage गीवन हो सकता है सर अगर गीवन हुआ क्या गीवन होगा सर fix amount गीवन होगा आपको fix amount क्या गीवन होगा सर आपको fix amount या फिर आपको क्या गीवन होगा percentage अगर आपको percentage गीवन हुआ तो आप क्या करोगे सर आपको percentage किस किस पर हो सकता है loan के उपर हो सकता है या फिर आपका bond के उपर हो सकता है या फिर आपका debenture के उपर हो सकता है यह सारे पर्सेंटेज निकालके आप इंट्रस्त को किल्कुलेट करोगे और इन सभी को एड करके जो इंट्रस्ट आएगा मैं उस इंट्रस्त की बात कर रहा हूं मतलब तीनों इंट्रस्त मिला ते सो और का समझ मैं इस बात आपको अगर मैंने सपोर्स करो मुझे जवाब द ना मैंने कहा कि यह 10% debenture है रूपीज 10,000 का तो बताएं इंटरस कितना होगा 10,000 का debenture है तो इंटरस कितना होगा बताओ 1000 हमने account में बहुत अच्छे से calculate किया हुआ है सेम ऐसे हो सकता है 10% loan है तो उसका percentage होता है loan निकाल लेते हैं ना वो सारा काम कर लेते हैं तो यहां पर यह हमारा आ गया इसी तरीके से interest निकल गया बचा 300 tax का rate हमेशा given होगा माल लेते हैं 50% है तो 150 हो जाएगा अब बचे कितने मेरे 150 अब जो यह 150 है इसको क्या नाम दिया है हमने earning after tax या फिर आप बोल सकते हो profit after tax अब इस profit के उपर किसका अधिकार है इस profit के उपर अगर मैं इधर लेके चलता हूँ अगर मैं P.A.T. के बाद करूँ इस P.A.T. के उपर किसका right है सर इस P.A.T. के उपर दो लोगों का right है एक होता है हमारा preference share holder का और एक होता है हमारा equity share holder का सर preference share holder का पहले right होगा यानि जब distribution होगा हमारे पास pat पता है कितना मेरे example में डेड़ सो रुपे है इस डेड़ सो में पहले preference share माल लेते है preference share holder का dividend बन रहा है 50 रुपे तो अब equity share holder की कितने हिस्से में जाएगा 100 रुपे ठीक है न तो यानि जो भी हमारा profit after tax आया उस profit पे दो लोगों का rights होगा सबसे पहला जो right होगा वह किसका होगा किसका होगा सबसे पहला right जो होगा वह हमारा preference share holder का उसके बाद जो दूसरा right होगा वह किसका होगा equity share holder का अब equity share holder के अंदर भी dividend declare हो भी सकता है नहीं भी हो सकता आप सभी ने company law में पढ़ा होगा या फिर आपने cash flow statement अगर कभी किया होगा dividend declare but not paid interim dividend यह बंगाता है तो ऐसे situation में यहाँ पे भी क्या आ गया sir यह 100 रुपए के भी दो part हो सकते है कौन कौन से part हो सकते है sir इस 100 रुपए के हो सकता है कि यह dividend दिया जाए और dividend ना दिया जाए अगर dividend दे दे देंगे इसमें से और हो सकता है dividend ना दिया जाए that is retain earning dividend मैंने मान लो 100 में से बोला 25 रुपए दे दिया जाए तो retain earning कितना होगा हमारा 75 रुपए इसको next page पर और elaborate कर देता हूँ मैं किसको sir P80 को या फिर कह लेते हैं E80 ठीक है न next page पर मैं वहाँ space मिलने रहा था फिर मैं पीछे दिखा दूँआ यानि sir इसके दो हिस्से है दो हिस्से किसके होंगे preference share holder और equity share holder अब preference share holder को मेरा क्या था 150 था मान लेते हैं 50 रुपए preference share holder को मिल गया ऐसे situation में preference share holder की कहानी खतम अब equity share के holder के कितने पैसे आगे 100 रुपए अब इस पैसे का दो फैसला हो सकता है कुछ पार्ट retain earning हो सकता है retain earning और कुछ पार्ट आपका dividend में दिया जा सकता है अब यहाँ percentage हो सकता है मैंने suppose करो मैंने कहा dividend का न 20% है dividend मैं कितना दे रहा हूँ 20% तो 20% इसका निकाला जाता है ठीक है 20% कितना चला जाएगा DPS में सर्व 20 रुपे और बाकी 80 रुपे कहां पहुंच जाएगा तो 20 रुपे मैं मान के चल रहा हूँ मेरे पास जो shareholder है न वो total shareholder के number में बात करूँ तो total shareholder हमारे पास suppose करो 10 है number of shareholder अगर मैं बात करूँ मेरी company में number of shareholder तो कितने number मैंने present कर दी है 10 अब 20 रुपे इन 10 लोगों में बटेगा अब ये 20 रुपे जो होगा ना उन 10 लोगों में बटेगा तो अगर मैं EPS निकालू earning per share तो 20 रुपे की कमाई है और कितने लोगों में बटेगा 10 में तो हर लोगों के हिससे में कितना जाएगा इसको हम EPS call करते है earning per share इसको क्या बोलेगे हम earning per share अब हर एक के person के कितना जा रहा है 20 रुपे हर person के खाते में जा रहा है 2 रुपे अब हम अगर देखें हर एक person के खाते में 2 रुपे है और face value अगर आपका कितना है दस रुपए तो दस रुपए पर अगर आप दो रुपए का पेमिंट कर रहे हो इसका मतलब 20% ही दे रहे हो तो एक होता है हमारे DPS आगे चलके आएगा मैं भी बस हिंट दे रहा हूँ यह पुराना है सारा यह 12 वाला ही है मान के चलो आप तो DPS होगा DPS क्या होता है dividend per share क्या होता है dividend per share का value मतलब आपका यह क्या है dividend per share divided by dividend और यह percentage में आएगा divided by face value into 100 तो आप check करोगे 20% आ गया यह इतना relevant नहीं है जिसको समझ बनी आ रहा हम बाद में दुबारा समझ लेंगा यानि सर जो हमारा यह 150 रुपे बना है 150 रुपे के कितने टुकड़े हो गए मैं इसे हटा रहा हूँ यहां से 150 के दो टुकड़े हो जाएंगे यह बात clear हुई के आपको चलिए सर यह बात अगर clear हुई तो मैं यहीं पर लेके चलता हूँ यहीं लेके चलता हूँ इसी 150 को लेके चल रहा हूँ मैं मान लेते हैं preference share dividend माइनस करने के बाद हमारे पास 50 रुपे माइनस दिया तो जो अगला नेम आएगा उसे बोलेंगे earning for equity earning for equity earning for equity कितना माना जाएगा 100 रुपे मैंने पीछे साइध एक point मैंने गलत बता दिया यह EPS नहीं होगा इसको DPS ही बोलेंग यह DPS होगा चीक है मैं एक बार यह वाला ध्यान में मत रखिएगा by mistake मैं किसी और concept पर चला गया यह DPS ही रहेगा dividend per share कितने आगे dividend per share दो रुपे हर share का dividend कितना होगा दो रुपे formula क्या है dividend हमारा अपन में number of share dividend upon number of shares formula देख लीजिए dividend divided by number of share ठीक है और यह earning आ गया retain earning बोलते हैं हम आगे देखेंगे sir EPS क्या होता है EPS होता है is equal to earning for equity earning for equity divided by number of shares मेरे example में अगर मैं EPS पूछ हूँ तो number of shares कितने हैं number of shares मैंने कितने माने हैं तो 10 से divide कर देंगे तो हमारा अब इसको अगर divide करते हैं तो आएगा EPS EPS कितने आ जाएगा हमारा EPS आ जाएगा हमारा 10 रुपे कैसे आया EPS सर EPS आ गया हमारा 100 divided by number of shares लिख रहा हूँ मैं 10 तो यानि 10 रुपे EPS आ गया हम सबसे पहले क्या लेते हैं sales, sales में से क्या minus करते हैं variable cost, variable cost minus करने के पास जो हमारे पास result आता है वो क्या आता है, उसको क्या नाम देते हैं Contribution का मतलब क्या होता है हम business के अंदर जो काम करते ने fix cost पे कभी भी हम अपने business उसको नहीं देखते, fix cost तो fix है वो तो zero sale पे भी आपका होना है हम देखते है, variable cost हमारा recover हो पारा है नहीं हो पारा तो variable cost को इसलिए यहाँ पर contribution बोल दिया गया अब एक बाद मुद्दे की देखो अगर आप contribution को देखो तो अगर मैं आपसे बोलू कि profit और fix cost इन दोनों हिस्सों को अब ध्यान से देखना अगर add कर दूँ यानि 400 और प्लस 200 कर दूँ तो 600 आजाएगा 400, 200, 600 ही होता है एक formula अपने mind में सोचो drive हो गया कौन बच्चा बताएगा क्या formula बन गया contribution is equal to क्या बन सकता drive करके preference share dividend आप सब अपनी बाते करें preference share dividend में सभी का answer दूँ preference share dividend और normal जो preference share holder को दिया जाता है अभी शेक का जवाब आ गया fix cost plus में fix cost plus में EBIT fix cost अब तुसार ने बोला sales minus contribution यानि अलग-अलग बच्चों के अलग-अलग answer आएं तो इसका मतलब सर contribution के भी दो formula मतलब के बन सकते हैं सर contribution पूछा नहीं जाएगा हाला कि बस आपके में mind को बता रहो कि अगर आ जाता है exam में कुछ ऐसा पूछा जाए तो हो सकता है sales minus VC एक बच्चे ने कुछ ने जवाब दिया और दूसरा हो सकता है contribution is equal to fixed cost plus में सभी बच्चे इस से एगरी कर रहे हैं इसको थोड़ा उपर कर दे इसको नीचे करता है एक मिनट रुकिए इसको अरेंज गड़ते हैं आपके लिए इसका तो कोई काम है नी बट सभी बच्चों का लगबख सेल्स माइनस वेरियेवल बॉन्ड बता दिए बॉन्ड क्या होता है आप देखिए एक एक चीज़ पूछ रहे है स्टूट के सर यह क्या होता है देखो लोन आपने बैंक से लोन लिया है सिंपल सी बात है आपको लोन चाहिए लोन है उसके आप ब्यास दोगे तो जो ब्यास दोगे इस इंट्रस्ट बॉन्ड क्या होता है कुछ एक सरकारी कंपनी जो होती है गवर्मेंट जैसे अगर उसको पैसे की जोरत होगी ना तो उससे डिबेंचर इसू करेगा लेकिन क्योंकि वह गवर्मेंट है गवर्मेंट में इसने बहुत सारा पार्ट टेक ओवर 51% इस्टेक किया हुआ है तो वह बोल देते हैं अपने नाम को डिबेंचर नहीं बोलते बॉन्ड बोलते है जैसे माल लो मुझे पैसे की जोरत है पैसा मैं शेर से भी इखटा कर सकता हूँ मैं बैंक लोन से भी इखटा कर सकता हूँ और साथ के साथ और कहां से मैं इखटा कर सकता हूँ देखो शेर से हो गया बैंक लोन से हो गया और मैं एक बेंचर से भी इखटा कर सकता हूँ ती QT Shareholder के पास जाओंगा, QT Shareholder से पैसे मिलेंगे, नहीं तो फिर मैं last debenture issue करूँगा, अब हम आजाते हैं debenture पे, अब मैं एक simple सी company हूँ, मेरे company का government का कोई connection नहीं है, मैंने 100 करोड रुपे के debenture issue कर दिया और आप लोगों से मेरे पास पैसे आ गया, तो जो मैंने issue किया, that is deb debenture, लेकिन अब मान लो मैं SBI हूँ, मैंने 100 करोड के आपको, मतलब आपसे मुझे 100 करोड मिल गया, बदले मैंने जो भी आपको certificate दिया, debenture दिया, तो लेकिन SBI बोलता है, हम तो SBI है, तो हम अपने उसको debenture नहीं बोलेंगा, उसको क्या बोलेंगा, bond, तो basically bond शब्द जो कुछ वही रहता है, ठीक है, sales variables, live class, पता नहीं क्या है, ठीक है, चलिए, एक चीज़ आपने मुझे बताया है, sales, sales में से, फटा फट मेरी तरफ ज्यान दिजिएगा, sales, sales में से minus करेंगे, अगर हम variable cost, क्या result हाएगा, contribution, contribution, contribution में से क्या minus करेंगे, fix cost तो क्या result हाएगा, EBIT, उसमें से क्या minus कर देंगे, interest तो क्या answer आएगा, EBT, क्या answer आएगा, EBT हाएगा, ठीक है, अब अगर हम interest minus करेंगे, EBT, EBT में से क्या minus करेंगे हम, tax तो क्या आजाएगा, EAT, earning after tax, लेकिन leverage कहता है, हमें tax से मतलब नहीं है, हम दो ही चीज़ पर concentrate कर रहे है, एक fixed cost और एक interest, आप पीछे देखिए, मैंने क्या बोला, कि leverage जो है, operating leverage fixed cost से, financing leverage, और combined leverage, leverage का मतलब है, effort मान लेता है, effort, तो आप ध्यान दीजिए, operating, operating का मतलब क्या होता है, business चलाना, business चलाने के लिए, आपको सिर्फ fixed cost एक ऐसा main components होता है, यो बहुत आपको recover करने की जोरत होती है, तो operating leverage में सबसे बड़ा major factor कोन होगा, fixed cost, इसलिए इसका formula हम आगे और भी चलेंगे, इसका formula अगर बूलू न, operating leverage का, मैं थोड़ा short form में लिख रहा हूँ, operating leverage, और क्योंकि ये degree of operating leverage होता है, तो DOL लिख देता हूँ, तो इसका formula हो ज देखिएगा कैसे बनाया अभी वो भी आएंगे, contribution upon में, EBIT, अब थोड़ा सा logic लगाओ, contribution और EBIT के बीच में क्या है, contribution और EBIT के बीच में क्या है, fixed cost, अगर मैं बोलू, मेरा fixed cost ही नहीं, तो upon करके तो answer क्या आ जाएगा, one, तो इसलिए मैंने बोला, कि operating leverage को निकालने के लिए, आपका कौन involved रहेगा, fixed cost, यानि ये हमें ये बताएगा, कि हमारा, कितना fixed cost, हमारा involved है, कितने percent हमारा EBIT के उपर fixed cost देना पढ़ रहा है, हमें profit के उपर कितने percentage fixed cost देना पढ़ रहा है, एक तरीके से, इसका formula क्या होगा, interest का, कोई बच्चा इसका formula बना सकता है, अगर ये formula आपको समझ में आ गया, मैं अगला formula आपसे बनवाना चाहता हूँ, अभी किसी को कुछ पता है नहीं, मैंने बोला, sir, operating leverage का formula क्या है, और आपने मुझे बताया था कि operating leverage में कौन role play करेगा, fixed cost, तो आपने बताया, sir, contribution upon में क्या कर दिया, EBIT, यही कर आपने, अब मैं जानना चाहता हूँ, financing leverage का formula, मैंने बताया, financing leverage में कौन involved होता है, sir, financing leverage में कौन involved होता है, sir, interest, इसका क्या formula हो सकता है, बताये, इसका क्या formula हो सकता है, divide क्या होना चाहिए, EBIT, दोनों के बीच का, आपको क्या करना है, दोनों का बीच का gap percentage calculate करना है, कि कितने percent जा रहा है, ठेक है, combine बोलता है, इन दोनों को जोड़ दो, अब अगर आप ध्यान से देखो न, combine का formula पता ही क्या है, अब इन दोनों को हम क्या करते है, मतलब fix cost और interest को जोड़ दो, या multiple, जोड़ने की बात कर रहे हैं, और basically formula को मैं multiply करूँँ, या मैं यहीं पर multiply कर देता हूँ, multiply करेंगे, इन दोनों को multiply करेंगे एक बार, क्या होगा, contribution upon में EBIT into EBIT upon में EBIT, देखेंगे, अब क्या निकला result, cancel out, formula क्या बना हमारा इसका, EBIT, ठीक है, अब मुझे formula मैंने hide कर दिया है, एक बार फटा-फट से mind में लगाईए, कि सबसे पहले, आगर हम operating leverage की बात करें, तो operating leverage में कौन involve होता है, fixed cost, financing leverage में कौन involve होता है, और combine में, combine का मतलब दोने involve हो जाएगा, तो combine का formula क्या बना था, contribution upon में, यानि सर, leverage के लिए स्रिफ और स्रिफ हमें यहीं तक का point चाहिए, इसके बाद वाली चीज़े जो मैंने बता है, वो बस एक journal knowledge perspective से extra था, ठीक है न, अब operating leverage का formula क्या बताओ, फटाफट, बोलो फटाफट, दिमाग लगाँ आपके सामने क्या बनेगा, contribution upon में, EBIT, financing का क्या बनेगा, EBIT upon में, बताओ, EBIT upon में, EBT, क्योंकि वहाँ पे interest आपका involve होगा, और financing में क्या बनेगा हमारा, sorry, combine में क्या बनेगा, contribution upon में, और दूसरा ये भी हो सकता है, दोनों को multiply कर दो, आपका answer आजाएगा, ठीक है, चलिए आगे एक और point देखते हैं, अभी हम leverage पे ही discuss करेंगे, चलिए, आजाएगे, अगेन format को, अब जो आपको exam में follow करना है, अगर आता है, कैसे करना है, जिस तरीके से भी हम लिखेंगे, वही follow करके चलना है, ठीक है न, format में बिलकुल बनाते चलो, amount आ गया, particular आ गया, ठीक है, एक example मैं लिख लेता हूँ, example लिख लिए मैंने, x, y, z limited है, जिसका sales है, दस अजार रुपए, contribution या profit है, variable cost है, 30%, fixed cost है, दो हजार, interest है, 1000, calculate, calculate, different type of leverage, अब different type of leverage की बात कर रहे हो, sir, तो आप बता दो, कितने type के leverage मैंने अभी सीखे है, sir, leverage different की बात करें, तो कितने type होंगे, sir, तीन type के होंगे, एक कौन सा होगा, एक कौन सा होगा, और एक कौन सा होगा, combine, operating leverage, financing leverage, combine, और इसको degree leverage को ने degree के terms में आपते हैं, तो इन सभी के आगे मैं D लगा देता हूँ, और आप भी degree of combined leverage लिख सकते हैं, और ये ना, DOL, DFL और ये standard word है, आप exam में भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं लिखा जाएगा, आप लिख सकते हो, जैसे EPS, EBIT, ये सारे मैंने short form लिखे हैं, लेकिन short form valid है हमारे exam के लिए, इसलिए मैं यहाँ पर लिखके चलगा हूँ, ठीक है, अब हमें निकालना है, सबसे पहले क क्या लेंगे हम, sales, sales कितने का है, 10,000, इसके बाद क्या minus करें हम, variable cost, variable cost कितने 30%, हमेशा याद रखना, जब कभी किसी भी sales के आगे, या profit के आगे, ये नहीं बताता कि किसका परसेंटेज, variable cost या profit के आगे, ये नहीं बताता किसका percentage है, तो क्या जमसल नेते हैं, sales का यहोगा, ठीक है तो परसंटेज यहां पर कैसे निकालेंगे सर 10,000 इंटू में 30% और यह आ गया हमारा 3,000 इसको क्या नाम देंगे Contribution इसको क्या नाम देंगे Contribution Sir contribution क्या आ गया 7,000 इसके बाद आगे देखा जाये इसमें से क्या minus करदें सर, fixed cost क्या minus करें fix cost, कितने रुपे 2,000 तो इसको क्या नाम देंगे क्या नाम देंगे E, B, I, T कितने आगए 5,000 इसके बाद हम क्या minus करेंगे minus करेंगे हम interest interest कितने percent एक हजार दे दिया तो सीधा एक हजार तो जो अब result आएगा क्या आजाएगा EBT अगर मैं सवाल में tax भी दे दू tax 30% अब मुझे बताइए leverage निकालने में profit after tax का कोई use है क्या नहीं है तब भी आपको इतना ही answer करके फिर आगे निकालना है ठीक है अब इसके बाद different leverage है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बड़ी simple सी बात है मैं इसको एक color का कर देते हैं सबकर अब ध्यान दीजिए सबसे पहले निकालेंगे आप या तो एक्जाम में ऐसे कर सकते हैं इसको नाम दे दीजिए ए इसको नाम दे दीजिए बी और इसको नाम दे दीजिए सी एक तो यह option है तो डी ओ एल का मैं formula एक यह भी लिख सकता हूं क्या ए अपॉन में या फिर आपको पता ही इसको क्या बोलते हैं हम contribution divided by ebit आपको calculator allowed है एक्जाम में आप direct कहीं calculation करने की जुरत नहीं यही calculate कर देंगे that is क्या हैगा 7000 divided by 5000 क्या है अंसर 7000 divided by 5000 1.4 इसी के सामने आंसर देंगे एक ही statement है no need to के extra working note करो formula भी यहीं दिखा दिया examiner को answer भी यहीं चल रहा है दूसरा क्या निकालेंगे DFL क्या होता है DFL बताना एक बार DFL क्या होता है DFL क्या होता है बच्चों ने जवाब दे भी दिया है DFL क्या होता है Degree of Financial Leverage मेरे साथ जितने भी बच्चे लाइव है ना साथ के साथ मन में भी revision करो अब मैं बोलता हूं तो बोलो ताकि आपको ना थोड़ा सा remind रहे Degree of Financial Leverage इसको कैसे बता सकते हैं सर इस short form में क्या हो सकता है कोई बताएगा मुझे क्या होगा B upon में C ठीक है इसका मतलब सर E B IT divided by E BT ठीक है और IC को solve करें तो क्या होगा हमारा 5000 divided by 4000 यह आगया one point चीक है यानि जो है ना हमारा risk factor यह 4 यानि 40% हमारा risk factor है आप ध्यान से देखिए आपका operating leverage किसके बीच में था 5000 और 7000 के बीच में 2000 है आप अगर 2000 रुपे profit का निका लिए profit का 2000 कितने percent के बराबर होता है मैंने बोला कि हमारा 5000 profit है इसमें 2000 तो मेरा ब्याज माइनस करने के बाद है ठीक है अब profit से compare करिए तो कितने percent है तो आप simple सी बात बोलेंगे सर 2000 divided by 5000 into 100 यानि 40% अब यह 1.4 पता ही क्या यह percentage शो करता है ultimately यानि हम जितना भी पैसा कमाते है न और उसके अंदर हमारा 40% risk है profit का 40% हमारा risk अगर operating leverage बात कर रहे तो 40% risk किसका है जो financial management होते हैं सबसे टॉप अकाउंटेंट वगए रहा है यह सीधा CFO वगए रहा होते हैं उसने बोला सर डीओल टू है मैंने का यार प्रॉफिट का डबल रिस्क चल रहे हैं आपर तो दो हो गया ना एक तो हमारा normal profit है दो बता दिया तो रिस्क तो 100% है तो रिस्क ही बह बेसिक है और यकीन मानो जो मैंने यह सवाल लिखा है ना ऐसे ऐसे सवाल आप भुक में भी दिखा दूँगा लास्ट यर में भी दिखा दूँगा यही कोशन साथ साथ नंबर में पूछे जाते हैं और इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है मैं तो आपको पूरा detail कि क्या क्या चीज़े होता है लेकिन भुक में इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है तीनों लिवरेज पूछने साथ नंबर पिछले साल के बीकॉम प्रोग्राम में सब में यही कोशन पूछा गया था बस आपको basically formula और बच्चे यह भी formula याद नहीं करते हैं छोड में DOL इंटू में DFL भी कर दोगे तो चलेगा मैंने multiply करके दिखाये था वहाँ पे आप इन दोनों को multiply करो risk की factor निकाल लेते हैं 1.4 इंटू में 1.25 आंसर 1.75 आ रहा है यानि 75% दोनों को मिलाके 75% का risk है 75% का किसका risk है सार interest और fixed cost का दोनों को मिलाके profit कितना था हमारा 5000 और 5000 पे आपका risk कितना हो गया 2000 एक 3000 तो 5000 का 3000 कितना होता है 5000 का अगर आप 75% निकालोगे तो उसके साबसे हमारा एक percentage के उपर बैठ जाता है ठीक है न तो अब आप इसको ऐसे भी निकाल लो चाहें A upon me C यानि sir contribution कितना है 7000 divided by 7000 divided by क्या बताए था आपने C कि कर दो 4000 तो देखो आपका answer 1.75 आगा तो अगर आपसे DCL पूछा जाए ना तो DCL में आपना formula से मत लिखो आप दोनों के जो answer है उसको क्या कर दो combine कर दो यह क्या था हमारा exam में करने का तरीका अगर आपको दूसरे method से करना है तो यहां तक आप solution करिए यहां पे पहले लि लिखे क्या operating leverage और formula फिर answer फिर क्या लिखिये आप आप financing leverage formula फिर answer फिर क्या लिखिये आप combine leverage formula answer यह अपने statement बना लिए और इधर answer दे दिया साथ नमबर में ज्यादा टाइम इसमें एक्जाम में नहीं लगना होता है समझ मैं यह बात आपको यानि सर अभी तक हमने क्या सिख financial leverage sorry अभी तक leverage में क्या सीखा leverage का मतलब होता है कम effort लगा के result बहुत जादा ले लेना बिल्कुल सही जवाब leverage के अंदर हमने देखा कि हमें different type के leverage निकालने होंगे when one year data given when one year data given हमने देखा सर different type के leverage निकालने होंगे कितने leverage निकालने होंगे सर number one degree of बताओ degree of तो इससे DOL कह दे दूसरा degree of बोलो financial leverage तीसरा degree of combined leverage DCL degree of operating leverage degree of financial leverage degree of combined leverage सर इसका formula क्या था कौन बताएगा formula operating leverage आप दिमाग में format रखो और simple सी बात है उपर वाला table divided by नीचे वाला table simple से बात है उपर वाला divided by नीचे वाला याद रखना है simple क्योंकि बच्चा न भूल जाता है यार contribution उपर रखना था कि इवाइटी रखना था आपको simple से याद रखना है उपर वाला table से नीचे वाला करना है तो formula क्या बन जाएगा सर formula बन जाएगा हमारे यहां पर क्या contribution उपर में क्या था contribution divided by ebit इसमें percentage नहीं लगता ध्यान रखिएगा ठीक है dfl का formula क्या बनेगा ebit परपॉन में ebt और इसका तो multiply कर दो यही लिख देता हूँ dol into में dfl लिख देता हूँ ठीक है यह तीनों दोनों का formula बन जाता है अब हम जो मैं पहले लिख रहा था शायद अब आपको थोड़ा थोड़ा यह समझ में आने लगेगा कि sir why आपने operating leverage में fixed cost लिखा क्योंकि आप समझ पा रहे होगे कि operating leverage निकालने में fixed cost ही involved होता है उसी का एक percentage या उसी का एक हमें terms पता चल पाता है इसके बाद हमने देखा कि financing में क्या होता है हमारा financing में सिर्फ क्या involved होगा interest involved होगा और combine में दोनों involved होगा ठीक है एक हमने example भी देख लिया example के साथ साथ हमने इसको आगे continue भी किया अब हम बात करते हैं यह leverage आप तब निकाल पाओगे जब आपको single year का data given है कई बार आपको बोलेगा 2013 और 2014 का देदेगा और बोलेगा operating leverage निकालो दोनों साल को compare करके operating leverage निकालो ठीक है न यह कब का है हमारा single year का data कई बार आपको दो साल का compare करके निकालने को बोलेगा तो when more than one year data when two year given जब दो साल का आपको data given हो तो क्या करें ऐसे situation में भी तीन होंगे क्या होंगे DOL, DFL बाकी इसके उपर हम detail में discussion अभी करना बाकी है आज की class में तो नहीं होगा हमारा आगे होगा एक होगा DCL, DOL, DFL और DCL अभी मैं सर्फ formula लिखूंगा इसका explanation मेरे को थोड़ा time लगेगा मतलब कि एक class लग जाएगा इसका formula होता है हमारा चेंज इन इन इसको अभी रहने देता है नहीं तो यह फिर बोलोगे सर इसका क्या है यह इसका अपोजिट फॉर्मूला आजाता है चेंज इन इन आपका contribution आ जाते है मतलब अपोजिट हो जाता है तो क्यों होता है पहले हम प्रॉपर देखेंगा ठीक है अब मुझे एक बात बताईए लिवरेज का मतलब हम क्या देख रहे थे कोई बताएगा लिवरेज कम effort easy यानि कम effort ज्यादा result इस theory को एक बार प्रूफ भी कर लेते हूं एक बार इस theory को हम जो हमाने अभी question किया इसी में हमें एक बार प्रूफ करके देख लेते हैं क्या रहता है इसका effort ठीक है क्योंकि कई बार लोगों का मानना है कि या लोन लेके मत काम करो यार बिकार होता है लोन लेकर काम करो लेकिन कुछ लोग बोलते हैं लोन लेकर काम करो benefit होगा क्योंकि लोन नहीं लोगे तो आपके equity होंगे capital होंगे जितने number of honor होते हैं तो distribution भी उतना ज्यादा जाता है तो सभी के हिस्से में थोड़े आते हैं और number of honor कम होंगे तो कम जाएंगे तो उसी चीज़ को हम आगे देखते हैं इसी question पर आगे कर लेते हैं पहले यहां तक हर क्लियर है तब आगे बढूँ पता चले कि मैं बहुत जादा आगे निकल गया और बोले सर्फ पहले जो first page पर बताया था वहां से कुछ समझ में नहीं आ रहा है आप दुबारा बता दो वो सारे जितने भी श्रिया आपका जितने भी questions है अभी सिर्फ मैं basic एक बार formula तो आपको याद करा दूँ उसके बाद formula कैसे बनाए इसका meaning क्या है और क्यूं हम इसको apply कर रहे हैं और कहां कहां apply होता है वो सब चीज़ देख लेंगे अलका clear अभी शेक clear श्रिया ओके हैंड्रेज अभी न एक से दो दिन मतलब दो दिन के बाद आपका हैंड्रेज को option enable हो जाएगा जहां पर आप question पूछ पाऊगे तो अभी न हैंड्रेज क्योंकि न देखो laptop के अंदर एक ही जैक है तो वहां पर लगाया हुआ है USB जैक मंगवाया हुआ है एक से दो दिन में order किया है वो आ जाएगा फिर आपका हैंड्रेज का option ले लेंगे सर एक बार समझादो answer आता है degree में मतलब क्या है दिग्री का मतलब क्या होता है किसी चीच को मापने का degree होता है डिग्री आप वह मन्ली मतलब समझिएगा डेली उनिवर्सिटी वाला डिग्री का मतलब होता है किसी को जैसे फीवर को कैसे नापते हैं कि कितने डिग्री टेंपरेचर है तो इसलिए इसके आगे बस एक डिग्री लगाया हुआ है बाकी नाम इसका Simple Operating Leverage है कई बार बोल दिया जाता है Find Degree of Operating Leverage तब बच्चा बोलता है सार Operating Leverage तो सीखा लेकिन Degree of Operating Leverage नहीं सीखा तो एक तरीके से इसलिए लगाया जाता है बस एक respective मान लो बाकी Operating Leverage होता है इसरे Clear, Clear, Clear चलिए एक और point देख ले हम ये वाला part अभी छोड़ रहे हैं ये वाला part कर लिया इसी part पे हम आगे चलते हैं देखिए साथ मैंने data लिख दो data क्या एक और column बना ले मैं पहले ही दो column तयार कर लेता हूँ मान लो एक्स वाई जेड लिमिटेड है और ये सारा ना कंपनी का होता है में ली और क्या ले क्या ले सेल्स ले लेते हैं बीस हजार एक बच्चे ने पूचा सर वेरियेबल कॉस्ट बता दो क्या होता है वेरियेबल कॉस्ट होता है जैसे जैसे हम सेल करते हैं एक यूनिट को बेचने का खर्चा उसे वेरियेबल कॉस्ट कहते हैं एक यूनिट को बनाने का खर्चा उसको variable cost में count कर मान लेते हैं 8000 fix cost 10,000 interest 1000 ठीक है find different type of leverage कुशन सिंपल है चल फटा फट निकाल देंगे बच्चे यह तो sales आपने बताया 20,000 minus variable cost कितने है 8,000 इसके बाद contribution 12,000 minus क्या करें कितने है यह क्या आगया हमारा EBIT minus क्या घरदे क्या घरदे बताओ interest कितने है और यह बच गया हमारा EBIT 81,000 ठीक है एक मैं सिंपल सा डेटा पूछना चाहा रहा हूँ उस डेटा का जवाब देना तब मैं एक question इसमें add on करूँगा 2010 मैं मेरा sales जो था 2000 है और 2011 में मेरा sales 3000 है मुझे बताओ percentage के terms में कितने percent बढ़ गया है percentage के terms में कितने percent बढ़ गया है कौन-कौन बच्चा बताएगा स्रिया ने 50% अभी शेक 50% जितने बच्चें सभी comment में किया करो मैं comment पढ़ता हूँ आपके देख रहा हूँ सर EAT क्यों अच्छा हाँ सही बोल रहे है EAT नहीं होगा EBT होगा मैंने ध्यान ने दिया EBT सभी का जवाब एकदम correct अब मैं इस 50% को थोड़ा सा justify करता हूँ कैसे आया होगा इन दोनों के बीच का difference एक हजार और divide मैं करूँगा दो हजार से और into किस से करूँगा मैं 100 से into किस से करूँगा मैं 100 से तो ये आ जाएगा हमारा 50% यानि किसी का हमें percentage अगर 2 साल का data दे और उसका percentage निकालना हो तो क्या होता है हमारा difference amount दोनों के बीच का और divide किस से कर देते हैं base year base year दो साल होते हैं आपने stats अब के पास आएगा अभी stats में पढ़ोगे या कभी आपने 11 में भी पढ़ा होगा या फिर आप बोल सकते previous year पिछला साल और multiply by 100 यही फॉर्मूला लगा के निकाला है आप 50% आपने बता दिया और मैंने भी फॉर्मूला लगाए बता दिया बस मैं आपको फॉर्मूला बनाना के बताना चाह रहाता है कि एक्चुल में यह आया क्या समझी मैं इन बता आपको यहां तक कोई कोई क्या करा हुए अभी तक कितने पर्सेंट है कौन बताएगा आप बताओ 20,000 रुपे हमारा सेल से वेरियेबल कॉस्ट 8,000 है तो कितने पर्सेंट है बताओ जवाब आया है 40% लाइव वाले बच्चे बताओ 40% जिया का सबसे तेज आंसर आ रहा है 40, 40, 40, सभी बच्चों ने बताए 40 डिफरेंस कैसे आएगा, डिफरेंस दो, तीन, दो हजार माइनस इन दोनों के बीच का तो एक हजार डिफरेंस आएगा बस 40%, इसका मतलब 40%, एकदम 100% आपका करेक्ट आंसर है और कैसे निकाला मैं बता देता हूँ आपका, जो हमारा, इसके बीच का हमें निकालना क्या है, ये कितने परसेंट है तो आपने लिखा VC, अपन में क्या लिखा Sales into में 100, सर ऐसा क्या करा हमने, बिल्कुल ऐसा ही करा आपने 8000 divided by 20,000 into में 100, अब बताओ कितने परसेंट आ रहा है साहब, ये है 60%, सिंपल दिखतो रहा है आपको, 40% तो आठ ही है 60 थोड़ी आएगा, 40 आएगा सर, 60 कैसे निकाल रहा है, 40 आएगा 40 आएगा, इसा ही बता रहे थे, ये आएगा, 40 आएगा, 60 थोड़ी आएगा, कोई बच्चा बोल रहा हजार आएगा 60 थो बारह हजार आएगा कैलकुलेटर ओर लो FC मतलब होता है, Fixed Cost, मैंने FC लिख दिया Fixed Cost, फुल वर्ड ना आप ड्रेजिस्टर पर लिख लीजिएगा Fixed Cost क्या होता है, Number of Unit बढ़ जाए Number of Unit घट जाए, उससे कोई फरक नहीं पढ़ता ठीक है? यानि सर आप, अगर आपके पास Sales हो, और Variable Cost हो, तो आप निकाल सकते हो, उसका Percentage, निकाल सकते हो निकाल सकते हो, मैं भी आपको निकाल निकाल के बता रहा हूँ ऐसे, क्योंकि मैं नीचे एक Changes करना चाता हूँ और उसके हिसाब से मैं आपसे आंसर जाना चाता हूँ, और कुछ पर नहीं है, अब बताईए, Fixed Cost तो हमेशा Fixed ही रहेगा, अगर मैं बताऊ, 20,000 सेल पे मेरा 10,000 है, तो कौन बच्चा बताएगा, मेरा 30,000 के Sales पे मेरा Fixed Cost कितना होगा, कौन बताएगा 30,000 के Sales पे Fixed Cost किया होगा जल्दी बताईए, 30,000 के Sales पे Fixed Cost कितना होगा बच्चे करें, 3D सामदार आ रहा है 30,000 के Sales पे आप बताईए, हमारा Fixed Cost कितना होगा दिया का answer आ गया, 10,000, 10,000 एक ने 15,000 बता दिया 15,000 भी आंसर आ रहा है 15,000 15,000 15,000 नहीं आपका आंसर गलत है आंसर है राइट 10,000 जिन बच्चों ने 15,000 बताया है उसका आंसर है 10,000 इसलिए मैं पूछ पूछ के कर रहा हूँ क्योंकि मैं बिल्कुल 0 से कराना चाहता हूँ कुछ बच्चे थोड़ा बूर्टू हो जाएंगे सर क्या क्या बता रहे हैं ये तो पता ही चल रहा था अब देखो जैसे 2010 में मेरा सेल्स अब ध्यान देना 2010 में मेरा सेल्स अगर 10,000 है तो सर 2011 में मेरा सेल्स अगर 15,000 है अगर मैंने कहा कि यहां का फिक्स कॉस्ट 5,000 है तो सर यहां का भी फिक्स कॉस्ट कितना होगा 5,000 2000 अगर मैं 12 का सेल्स बता हूँ 50,000 है तो तब भी फिक्स कॉस्ट क्या होगा हमारा 5,000 2013 का अगर मैं सेल्स बोल दो लाग है या एक लाग 50,000 है तब भी मेरा fix cost क्या होगा 5,000 यानि मैं कहना चाहता हूं कि fix cost never change, कभी change नहीं होता हमारा output के बढ़ने या फिर घटने से, इसी तरीके से पिछले वाले questions के अंदर हमारा fix cost मैंने पूछा था आप से कि 20,000 पे अगर हमारा 10,000 है, तो 30,000 पर fix cost कितना होगा 10,000 और interest भी कभी change नहीं होगा interest भी वही रहेगा तो एक तरीके से interest भी कई बार fix cost के जैसा react करता है, वो change नहीं होगा, क्योंकि जितना loan लिया उतना ही बयाद जाना है, sales बढ़ने से था थोड़ी होगा कि हमारा sales बढ़ी है, बयाद थोड़ा जादा देदू कि हमें आपको, नहीं हो सकता जितना loan लिया था, उतना ही होगा मैंने कहा, कि मैंना अब वही question repeat कर देता हूँ question, point number two यहां लिख रहा हूँ if if sales increase by 10,000 then what percentage change in देखो, सवाल ने क्या पूछा एक line लिखा, मैंने अगर हमारा sales ना 10,000 से बढ़ जाए इसका मतलब sir, sales हमारा हो जाए 10,000 से बढ़ाने का मतलब तो यह होगा कि 20,000 में हम 10,000 एड़ पर 30,000 हो जाए तो हमारे EVIT के percentage में कितना फरत आएगा यह हमारा present data है और यह हमारा expected data या current data बोल लो percentage निकालने के लिए यह मैंने इसलिए formula लिखा है, निकाल सकते हैं तो सबसे पहले बताओ, कौन बच्चा बताएगा अब variable cost क्या होगा, अगर आपको variable cost 40% पता है, तो sir, अब कितना हो जाएगा और यह कितना बचेगा हमारा 12-18,000 अब मुझे बताओ fix cost कितना होगा अभी बताए, sir, 10,000 ही रहेगा fix cost तो sir, fix cost अगर minus कर दे तो कितना बचेगा 8,000 अब यह भी यही रहेगा कितना आया 7,000 अब EBIT कितने percent change हुआ, मैं इधर करके दिखा देता हूँ ठीक है, EBIT कितने change हुआ है तो difference लेंगे दोनों के बीच का what is the difference 6,000 मैं वही formula side में लिखा है, मैं बार बार लिखना नहीं चाहता किसी percentage change को delta लगा देता हूँ, यह लोग, किसी percentage change को कैसे करा जाए तो percentage change में क्या था difference, difference क्या था हमारा divide किस से किया जाए, बताओ divide हम किस से करें 6,000 से करें base year क्या है हमारा, बताओ अच्छा difference क्या है का 6,000 मैं मैं को लग आप 6,000 से divide करने का बढ़े कितने से, 1000 से divide होगा into बताओ ये कितने percent आ रहे 60 percent कितने percent चेक कर लो भाई, आप कुछ भी बोल दे तो 600 percent कितने percent आगे sir 600 percent, यहाँ भी 60 दे रहे हैं बच्चे 600, हाँ मैंने percentage change in EBIT कहाँ बोला EBIT तो लिया मैंने अच्छा मैं EBT लिख देता है, यह मेरा question थोड़ा सा इसको EBT, दोनों ही ले लेंगे EBIT पूछ लिया, चलो EBIT पूछ लिया, कोई बात ने, EBIT बोला था, उपर वाला भी लेने होगा, तो उपर वाला भी आप इसली निकाल सकते हैं, इनके बीच का भी difference निकाल लोगे, ठीक है, यह EBIT है, लिखने और बोलने में गलती हो गई, यानि हमारा profit कितने percent बढ़ चुका है, पिछले बार की तुलना में कितने percent बढ़ चुका है, 600% बढ़ चुका है, सेल कितने परसेंट बढ़ा है कौन बच्चा बता सकता है कोई बता सकता है सेल कितना बढ़ा है सेल कितने परसेंट बढ़ा है यहां से यहां तक जाने में आपने जवाब दिया यहां निकाल के भी देखा है यह रहा यही सेमी डिजट तो है तो कितने परसेंट बढ़ा है यहां एक जिरो और रहेगा यहां एक जिरो छोड़ो यह अलग कुश्चन था ठीक है कितने परसेंट बढ़ा है सेल हमारा एफट जो है सेल्स में 50% है लेकिन रिजल्ट कितने परसेंट मिल गया 600% जंप हो गया that is leverage कि हम कम effort लगाके ज्यादा परसेंटेज प्रॉफिट का increase कर लेते हैं यह business के लिए ना बहुत risky भी है और बहुत फाइदे मन भी है सर रिस्की क्यों है अगर मैं इस time पे अगर थोड़ा सा भी इधर चला गया ना sales अगर मेरी 15,000 आ गई मैं फट से loss में आ जाओं क्योंकि यहां fixed cost जो है ना हमारा almost 50% sales का है यानि जब organization में fixed cost और interest बहुत ज़ादा होता है sales का और approximately 50-60% तो उसके profit भी बहुत तेजी से बढ़ता है और loss भी बहुत तेजी से होता है ठीक है ना उन चीज़ों पर हम देखेंगे change वाले में पहले यह समझ में आए आपको ठीक है इसके अंदर एक और question मैं add कर दूँगा different type of leverage जो बोला था वो नहीं निकाला आप different leverage इसका निकाल पाओगे इसको कहां रखें कहां रखें कि साइच छोटा कर दें चलिए दोनों का leverage बता दिए पटापट मैं ए अब यह तो इधर ही आ जाएगा टी ओ एल टी एफ़ल टी इसेल कौन बच्चा बताएगा बीएफल दोनों का बताना अब इसका भी बताना होगा और इसका भी बताना होगा बताईए वन पॉइंट और आगे यह क्या है डी ओ एल 6 देखो कितना रिस्की हो गया है 6 पॉइंट यह आला बताईए यह होगा हमारा इसका टू पॉइंट रिस्की यह भी एक से बहुत जाज है इसका भी बताऊए डी एफल का यह किसका एए बताऊ तो सीधा सीधा बताऊ ना आप कभी इधर का बता रहें तो इधर का बताऊ मैं ही गल्कुलेट कर रहता हूँ तो तो एक भाल ग्रास वेरिफा ही गल्लो भाई थ्रस्नी गड़ सकते हैं ठीक है ठीक है बिलकुल 100% करेक्ट है हमारे सवाल में क्या क्या था बिलकुल यह exam वाले question से हैं ऐसा नहीं अब के question कैसे आएगा बिलकुल exam वाले question है नमबर बन के सर यहाँ पे DFL क्या था DFL या DOL में बात करूँ तो तीनों हमने डिगरी भी निकाल लिया देटा को हमने स्विच भी कर दिया और परसंटेज अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है परसंटेज चेंज इन EBIT बताईए अगर मैं आपसे पूछू परसंटेज चेंज इन कोई बता सकता है क्या बेलकुल बता सकता है EBIT को लेने का डिफरेंस कितना है 6 डिवाइड़ बाइड़ दो हजार इन्टू में कितने हो गए हाँ तो अब देखिए मेंली अब मेरे मन में कुश्चन ये आ रहा है अब मैं इसको ना नाम दे जता हूँ एक कंपणी वन है ये और एक कंपणी टू है अब कौन सा कंपणी बहतर है इन दोनों के कंपरिसन में कौन सी कंपणी बेटर है इन दोनों के कंपरिसन में तो मुझे पता है कि इसका DOL क्या है इसका operating leverage क्या है कम तो जितना ज्यादा कम operating leverage होगा वो उतना better होगा यानि ये best है सर एफल में भी कौन सा best है यही best है और combined में भी यही best है ऐसा नहीं है कि एक जिसका best हा गया सारा ही उसका best होता है ना कि ज़्यादा वाला वैसे तो नॉर्मली हम क्या सिखते हैं जो नंबर ज़्यादा है वही बढ़िया है हमारे लिए लेकिन इस वाले सिच्वेशन में जो नंबर जितना कम होगा वो रिपर्जेंट करेगा कि मोर हेल्दी है कंपेर टू अधर बिजनस के हाँ वीडियो अभी रिकॉर्ड हो जाएगी और मिल भी जाएगी चिंता मत करो वीडियो मिल जाएगी और यह मॉर्निंग में ही अप्लोड हो जाएगी है सारी वीडियो ओवर करते हैं बस लास्ट टॉपिक था बस यह बताना था और कुछ भी नहीं है ठीक है तो अभी तक क्या कर लिया बहुत सिंपल सा कॉंसेप्ट था स्लेवर्स को छोडते हैं बुक को भी छोडते हैं हमने यहां से स्टार्ट किया था याद होगा लिवरेज क्या होता है इजी होता है इजी का मतलब हम कम एफट लगाके और अभी तक बस इसी पर मैं डिसकस करता जा रहा हूँ कि इसके इंदर क्या इन्वेड इसके इंदर क्या इजी है इन्वाल्यवे ख कि अपरिट्वे मैं बता सकता हो ऑपरेटिंग लीवे забhi जुको डिफाइन करता है बिट्विसें किसके आपके कंत्रिपूशन और EBIT तो जब theory वाले हम section को करेंगे तो मैं बता दूँआ ठीक है financing में interest था दोनों को combine कर दिया sir इसका पूरा format आपको अच्छा से clear है क्या minus करेंगे क्या plus करेंगे इसके अंदर हमारे काम की चीज़े इतनी थी यानि अगर देखा जाए तो जो अगला format है इतना काम का होता है हमारा leverage chapter के लिए और बाकी sir unit number कौन सा चल रहा है ये unit number 3 का हमारा ये chapter second चल रहा है हमने वो chapter pick किया जो कि आगे हमें काम आएगा बाकी सारे chapter में एक question ये देख लिए डबल करके हमने सारा check कर लिया ठीक है कोई दिक्कत किसी बच्चे का नहीं तो हम next class कल चुट्टी रहेगी परसो again class होगी आपकी to be continue leverage को हम आगे लेके चलने वाले हैं और leverage में क्या करना है नहीं करना है उसके आगे देखेंगे अभी दो साल के data वाला pending है फिर हम book का question उठाएगे और अगली class में हम book के question स्टार्ट कर देंगे करना ठीक है चलो recording आप सभी बच्चों को मिल जाएगी कोई दिक्कत नहीं है तो first class जिन बच्चों की है मैं कोसिस यही करूँगा कि भाई आपके कोई topic ऐसा ना हो के ना समझ में आया हो बाकि जितने बच्चे जोईन होते हैं तो आपके content में folder given है वहाँ से आप पहले देख लो first class और बहुत मुश्किल नहीं है बहुत simple है देख सकते हैं चैप्टर लीवरेजी देखना जो बच्चे जोईन हो रहे हैं कुछ बच्चों का confusion है के sir working capital या फिर receivable management अभी मत देखिये मैं बता दूँआ कैसे देखना नहीं देखना उसके हिसाब से हो जाएगा ठीक है चलिए हम start करते हैं तो एक question आपके book का है ये सभी के book में मिल जाएगा book का नाम मैंने बता दिया था आरपी रस्तोगी लेकिन semester 3 की book अभी printing नहीं हुई है printing press में है अभी already work in progress कह सकते हो तो जैसे ही होगा उसके लिए मैं आपको फटा-फट से intimate कर दूँगा और book का link भी दे दूँगा जी book आ गई है फटा-फट से आप ले सकते हो ठीक है ना अभी फिलहाल book नहीं आई है तो अभी हम ऐसे ही काम चलाएंगे थोड़े जितने questions है और आपको इसके PDF वगेरा मिल जाएंगे जो भी है जो भी class notes होते हों मिल जाएंगे सभी बच्चों को तो sir question क्या कहता है पढ़ते है calculate degree of operating leverage degree of operating leverage degree का मतलब मैंने बताया था किसी चीज को check करने का एक तरीका होता है और basically क्या होगा हमारा operating leverage है जिसको short form में मैंने भी बोला था DOL और degree of financial leverage DFL भी निकालना है and degree of combined leverage जिसे DCL बोल दिया the following firm and interpret result इसके बाद आपको result पे भी थोड़ा सा गौर करना है result पे गौर क्या करना है कि कौन से firm का better है तो जोई सबसे कम जिसका leverage होगा वही better होगा हमारा लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है किसी का operating leverage कम है और किसी का financing leverage कम है तो हमें दोनों aspect में इसके answer देने पड़ेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम अगर formula में लिखने की बात करूँ क्योंकि हम यहीं पर पूरा का पूरा कर लेंगे अगर formula लिखूँ तो पहले सबसे पहले DOL का formula आप सभी को अच्छे से याद होना चाहिए क्या होता है भूल जाओ तो सबसे पहले उपर वाला divide करो स्टेटमेंट आपको पूरा याद होना चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं होगे formula क्या था सर formula था इसका contribution divided by EBIT इसके बाद हमारा था D आपका कौन सा था DFL formula क्या था सर इसका EBIT और exam में आप पूरा लिख सकते हैं standard formatted divided by EBIT इसके बाद DCL के दो तरीके थे या तो आप इन दोनों के answer को multiply कर दो हमने prove भी किया था या फिर secondary आप क्या कर सकते हो contribution divided by EBIT आपकी मर्जी आप जैसे मर्जी निकालिए सारे answer 100% correct माने जाएंगे मैं एक question को पहले पूरा read कर देता हूं कि भी है question क्या कह रहा है क्या जानना चाहता है कहता है हमारे पास तीन तरीके के firm है firm A firm B firm A मैंने marker select नहीं किया हमारे पास तीन तरीके का firm है firm A है firm B है firm C है यानि तीन अलग अलग business है तो इसका मतलब अगर हम leverage निकालेंगे तीन leverage निकालना है तो A firm का भी तीनो निकालना पड़ेगा और B firm का भी तीनो निकालना पड़ेगा और C firm का भी तीनो ये questions एक्जाम में भी आया हुआ है और मैं बोलूँगा as a practice के लिए ये है कहता है output, output का मतलब होता है हमारा sales का unit, output का मतलब होता है हमारा क्या sir, sales का unit होता है output का मतलब, ठीक है न, जैसे हमने 10,000 unit बेचे हैं तो output से उसे consider किया जाता है, तो भी हमने 60,000 unit, 15,000 unit और 1,000,000 unit बेचे हैं, fix cost दे रखा है, अब ऐसा मत सोचना, कि sir firm A और firm B में fix cost कैसे बदल गया, भाई, दोनों अलग-अलग business है, दोनों अलग-अलग organization है, अगर होता न, कि 2010, 2011, 2012 या फिर आपका sales बढ़ाना होता है, एक ही firm के अंदर तो fix cost टेक रहता, यहाँ पे यह firm अलग है, और यह firm अलग है, इसलिए दोनों में fix cost भी अलग-अलग देखन को मिल रहा है, ठीक है, अब variable cost 0.2 कहता है, तो 0.2, एक unit पे 20 पैसे 0.2, यहाँ पे 1.5 पैसा, यहाँ पे 2 पैसे है, तो वो मैं multiply करके दिखा दूआ, interest fix दे रखा है, सर यहाँ dash का मतलब क्या है, dash का मतलब है, सर यहाँ पे interest है, ही नहीं, 0 interest है, selling price per unit, हर unit को sales करने का unit दे को कि first class है, उनको भी यह statement समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं कि यह statement में कोई दिक्कत आने वाली है, बस आपको ध्यान से concentrate करके focus करके सुनना है, तो मैं एक format बनाऊँगा, और ऐसा नहीं है कि यह वाला format आप पहली बार करोगे, हम बहुत कभी न कभी इसको use करते आएं, लेक एक form हो गया, दो form हो गया, और आप भी exactly same answer निकालेंगे, तीन form हो गया, ठीक है ना, तीनों form का यहाँ पे नाम डाल देते हैं, सर, यहाँ पे form A, form B और form C, particular, ठीक है, form A, form B और form C, सबसे पहले क्या लिखते हैं हम, sales लिखते हैं, है ना, सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, sales लिखेंगे, तो चलिए आईए लिखते हैं, sales, तो, सर, sales, एक का मैं बता दूँगा, बाकी का आप वैसे ही calculation करिएगा, जैसे होता है, एक का अगर मैं बताओं, तो sales होगा क्या, सर, sales होगा हमारा unit, unit पहले वाले का कितना है, 60,000 unit, ठीक है, 60,000 unit, और एक unit का rate आपको यहाँ गीवन है, sales का, that is 0.6, तो into में हम करेंगे 0.6, ठीक है, तो आप किसको multiply करेंगे, तो क्या आएगा, that is 36,000, पहले point में कि सबको clear है, sir, दूसरे का sales, output लिख सकते हैं, sales की जगह आपको output लिखना है, output लिखो, लिकिन standard format हम sales लिके चल रहे हैं, तो sales ही लिखेंगे, ठीक है, चलिए, 36,000 जवाब भी दे दिया बच्चोंने, अब दूसरे का कैसे निकालना है, देखो, दूसरे का output यह है, यानि sales और into में 5, तो 15 into 5, मैं directly 75,000 कर आँ यहां पे, किसी बच्चे को दिक्कत हो, तो मैं बोल रहा हूं, ध्यान से सुनियेगा, आपको समझ में आएगा, यहां पे unit दे रखा था, कितना हमारा, मैं unit उपर लिखी देता हूं, यहां पे unit था सर, 60,000, और यहां पे unit है 15,000, और यहां unit है 1,00, अब इन सभी को मैं ने selling price से multiply किया है, इसके बाद यहां से minus क्या करते है सर, variable cost, variable cost भी पहले वाले का मैं करके दिखाऊँगा, बाकी सब इसी तरीके से होना है, हर किसी का, पहले वाले का variable cost 20 पैसा है, तो 0.2 हो जाएगा हमारा, तो यह आजाएगा हमारा 12,000, ठीक है, variable cost 12,000, सर, B का कैसे निका का लोगे, B का variable cost डेट रुपए है, तो 15,000 into में डेट हो जाएगा, तो 15 into 15 कितने होते हैं, 22,500, और अगले का 2 पैसा है, तो 1,00, अरे इसका तो यह लिखा ही नहीं हमने, इसका 10 पैसा है, 10,000, और 2 पैसा है, तो 2000, ठीक है, तीनों का मैंने लिख दिया, इसके बाद हमें क् minus कर देना है, और एक new result हमें generate होके मिलता है, simple है, बिल्कुल simple, और जो इसके बाद minus करके आता है, हम थोड़ा सा standard नाम यूज़ कर रहे हैं, that is contribution, contribution, एक बढ़िया सा नाम यूज़ कर लिया, contribution, मैं आगे से cunt. भी लगा दूँआ, वो चलेगा, ठीक है ना, क्या लिख लिख या contribution, तो minus करना है, तो 36 minus करेंगे, तो क्या हैगा, सर, 24,000, minus करेंगे, तो क्या हैगा, आप बता दीजिए, ये वाला मैं कर देता हूँ, जितने बच्चे offline में सभी calculator से करिएगा, जो नहीं लाए, ये calculator लिखिए, आप सभी का है कहा calculator, 52,500, FC 10,000, बच्चों ने निकाल के बता भी दिया, 52,500, 52,500, चलिए, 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 बिल्कुल सही, कुछ बच्चों ने तो answer भी निकाल दिया, अक्षय ने answer भी निकाल दिया, कोई बात नहीं, हम देखो, दीरे-दीरे करेंगे, अब इस में से क्या minus करोगे, सर, आप, सर, इस में से पता है क्या minus करने वाले हैं, सर, इस में से minus करेंगे, हम interest, नहीं, fix cost, पहले fix cost आएगा, भाई, पहले fix cost, fix cost, इसके बाद नहीं, fix cost माइनस करते हैं, इसको मैं, VC मतलब variable cost है, fix cost को मैं कहूंगा, आगे से FC भी बोल दूँगा, अब, fix cost पहले वाले case का है, 7,000, दूसरे वाले case का है, 14,000 और तीसरे वाले case का है, मातर 1500, जब इस में से minus कर दिया जाएगा, तो minus करने के बाद, सर, क्या result आएगा, हमारा, हमारा result आने वारा है, EBIT, सर, minus करेंगे, 7,000, तो कितने बचेंगे, 17,000, और यहाँ 14,000 minus कर दो, 38,500, और दूसरी side minus करो, कितने, 6,500 रोपे, ठीक है, अब इस में से हमें क्या minus कर देना है, सर, इस में से minus कर देना है, हमें minus interest, सर, interest कैसे निकालोगे, हर किसी का interest दे रखा है, पहले वाले का 4,000, दूसरे वाले का 8,000, और तीसरे वाले का सर है ही नहीं, तीसरे वाले का सर है ही नहीं ठीक है सर अब जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा हमारा EBT और हमारा leverage के लिए इतना ही काम होता है तो ये आजाएगा हमारा 13,000 और ये आजाएगा 30,500 और ये आजाएगा 65,000 तो जो बच्चे नए है फ्रेशर है जो बच्चे उनको भी दिक्कत नहीं आएगा सिंपल देखो सबसे पहले होता है sales sales में से minus क्या करते है variable cost तो एक नया नाम generate करते हम जो कि मैंने pink word से लिखा हुआ है new नाम generate किया है that is contribution contribution के बाद क्या minus करते हम fixed cost तो एक new नाम generate हो जाता है that is क्या होता है EBIT इसका full form क्या है sir earning before interest and tax इसको profit before interest and tax भी बोला जाता है इसके बाद हम interest minus करते है तो एक new name generate हो जाता है that is क्या है हमारा EBIT से earning before tax बोलते है अब तीनों leverages पूछे हुए है तो यहां पे मैं लिख देता हूँ DOL ठीक है यहां पे मैं लिख देता हूँ DOL और formula आपके सामने यहां लिखा हुआ है तो मैं formula लिखूंगा नहीं आप इसको ऐसे भी कर सकते है examiner को एक जगा formula लिख दीजिए examiner समझ जाएगा और इसको नाम ए दे दिया इसको नाम B दे दिया इसको नाम C दे दिया अपने एक नाम दे दिया ठीक है तो DOL क्या होगा हमारा A upon में B ठीक है यानी contribution divided by E.B.IT और dcl क्या होगा dcl नहीं dfl क्या होगा सर dfl होगा b upon मे c और sir dcl क्या होगा DCL इन दोनों का multiplication कर लीजिए या फिर आप कैसे निकाल सकते हैं सर या फिर कैसे निकालेंगे A upon में C, ऐसे लिख दीजिए formula क्योंकि आपके register में space है तो पूरा पूरा लिखिए नहीं तो आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है समझ मैं दूसरा एक और तरीका सर और कोई तरीका नहीं है, बिलकुल यहां पर आप calculation करके हर किसी का firm A का तीनों निकाल देजिए, फिर firm 2 का तीनों निकाल लिए, फिर firm 3 का, वो थोड़ा सा लंबा process हो जाएगा, तो पहले का answer बताईए क्या आता है मैं यहां करके दिखा देता हूँ, पहले का आज़े का, 14, 24,000 मैं एक कॉलम का निकालूँगा, बाकी ऐसे ही करना है 24,000 divided by 17,000 क्या गया 1.41 दूसरे का क्या होगा सर? तो पहले डिवाइट 17,000 divided by divided by 13,000 1.30 तीसरे का सर क्या हैगा डिवाइट करेंगे तो 13,000 1.83 इसको multiply कर दो या फिर आप लिख सकते हो 24,000 divided by 13,000 क्या गया 1.83 समझे? चलिए, अगले बारे कॉलम का बता दीजिए 1.363 दो डिजिट तक ले लें तीन जाने की अवशकता नहीं है अगला 1.26 अगला 1. multiply कर तो आप सीज़ा 1.71 ठीक है? अब थर्ड वाले पोर्षन का निकाल लेते हैं क्या आएगा बताओ? 1.23 बच्चों ने बताया calculation आप भी करके चेक करिएगा जितने बच्चे लाइव में हैं सभी बच्चे चेक करिएगा निहा, नीशु जिसका भी जवाब आ रहा है भी देख लेते हैं सभी का अगला क्या है? 1 अब देखें मजे की बात सर, इसके अंदर बीच में तो कुछ है ही नहीं तो 1 का मतलब क्या होगा? कि भाईया, अगर मैंने बोला degree of operating leverage 1 आ रहा है तो मतलब fix cost नहीं है क्योंकि अगर मैं ये fix cost मान लो suppose करो ये fix cost मैं यहां से हटा दूँ तो फिर हमारा यहां पे क्या आएगा? ये भी नहीं आएगा, ये भी हट जाएगा और ये हट जाएगा तो क्या आएगा? तो आप देखो, अगर fix cost इसमें ना होता तो कितना आता operating leverage? आप क्या करते? इसको divide इस से करते तो 1 ही आता समझ में आया? और ऐसे interest नहीं है तो क्या आया? 1 ही आया इसका मतलब सर अगर जो भी components missing होते है उसके case के अंदर उसका 1 आता है तो 1 तक हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है 1 का मतलब भया कोई फरक नहीं पड़ता 1 तो हमारा basic ही है लेकिन दिक्कत तब आ चाहिए 1 के आगे बढ़ता है हमारा तो यह multiply करोगे तो यह आजएगा 1 point अब बोला गया है इसके अंदर interpret कुरना है आपको interpretation देना है क्या देना है result पे तो सब 3 के अपने-पने result है अगर देखा जाए मैं लिखूँगा नहीं मैं समझाता हूँगा आपके पास किताब है तो वहाँ पे conclusion बस एक readable है इससे better यह है firm A और B C तीनों में compare करके बताना है तो मैं बोलूँगा तीनों में से सबसे बढ़िया performance firm C का चल रहा है क्योंकि इसका सबसे कम operating leverage है इसके बाद financing में भी सबसे best है क्योंकि इसका कम है यहाँ पर interest का कोई चक्कर ही नहीं है इसके बाद combine में भी यह best है तो यह conclusion देना है कि हमारा जो operating leverage financing leverage जो भी है इन सभी में से best कौन सा है बस आपको यह बताना था तो यह सवाल number था हमारा first आपके किताब का यह हमने done कर लिया किसी को कोई दिक्कत है तो फटा फट कमेंट में बता दीजिए noting का मैं proper time दे दूँगा 1.3111 सभी का अंकित का सभी का जवाब आ गया है hand raise का अभी एक दिन और रुकना होगा hand raise के लिए क्योंकि इसके अंदर एक और points देखेंगे ठीक है सभी को clear आगे बढ़ जाए एक और question ले हो गया note note कैसे देना है आपको note normally आप conclusion interpretation का है मैं दिखा दूँगा अभी class के बाद इसका मैं दिखा दूँगा note कैसे देना है और उस तरीके से normal अपने layman इसमें से best as per operating leverage C firm माना जाएगा and also financing leverage के हिसाब से भी C है and अगर दोनों best है तो combine तो अविस बात है कि वो best रहेगा यह रहेगा तीनों firm के comparatively बस इतना लिखना है चलिए sir एक और सवाल देखते है ठीक है यह थोड़ा सा interesting question है यह 2019 में पूछा गया था exam में लेकिन इसको करने से पहले न हम एक आपका concept develop करना चाहते है इससे पहले एक concept develop कर ले हम अपना थोड़ा सा कुछ एक points और understanding बढ़ा ले ताकि question पढ़े तो लगे कि यह तो हम करी लेंगे सर क्या concept है simple सी बात देखो सबसे पहले मैंने क्या कहा था format के इसाफ से सबसे पहले होता है sales let's assume भी मैं करता जाऊँगा 100 रुपे का sale है इसमें से minus क्या करते है variable cost अब यहाँ पे variable cost में मैंने बोला अगर आपको 70% तो आपको पता चल जाएगा कि variable cost कितना है 70 है समझ रहे हूँ और अगर आपको variable cost का percentage ना दे सीधा amount दे तो क्या हम इसका percentage निकाल सकते है variable cost का जी हाँ इसका percentage निकाला जा सकता है और क्या percentage होगा सर 70 फॉर्मूला लिख देता हूँ percentage क्या होगा आपका अगर ये सीधा 70 दे तो VC upon में sales into 100 अगर कर दें तो ये variable cost का एक percentage आ जाता है सर ये क्या आता है VC का percentage, variable cost का percentage जो बहुत बड़ी बात नहीं हम करते आए अगले point पे जाएंगे तो ये क्या आएगा हमारा contribution contribution कितने आएगा 30 अगर मैं contribution का percentage पूछूं तो contribution का percentage पता है कैसे आएगा सर contribution का percentage आएगा हमारा contribution divided by sales into 100 ठीक है और आगे चलके आप जो management account वाले बच्चे नहीं तो management account के अंदर भी आप देखेंगे वहाँ बहुत detail में given है तो contribution upon में sales contribution upon में sales क्या है सर ये percentage किसका आगया सर country का percentage आगया अब एक मजे की बात देखो अगर sales variable 70 था तो contribution पता है कितने percent आएगा मैं इसका निकाल के भी बताऊँ तो आपको पता चल रहा होगा सर सीधी सीधी बात है पता चल रहा होगा आपको कि कितने percent आ रहा है 30% अगर आपको variable cost का percentage बता दे तो आप contribution का percentage बता सकते हो अगर आपको contribution का percentage बता दे तो आप variable का बता सकते हो इसका मतलब सर हमेशा 100% is equal to 100% किसका होता है हमेशा सर ये sales का रहता है हमेशा is equal to VC का percentage और प्लस किसका contribution का percentage यही होगा आपके सामने मैंने situation भी बनाया हुआ है आप देखिए हाँ या ना पहले समझे आप इस बात को क्या यही बन रहा है यह situation मैंने इसलिए simple से लिया है कि भीया sales जो होता है variable cost का percentage और contribution का percentage को जोड़ दिया जाए आप देखिए 70 में क्या जोड़ आप 30 जोड़ दिजिए तो आप कहां पर पहुंच जाएंगे sale पर पहुंच जाएंगे यही बात हैं यहां पर यहां तक समझ में आ रहे हैं अब मालो मैं आपसे थोड़ा सा और advance question पूछ लूँ के मैं बोलूँ आपको के हमारा ना यह 70 रुपए है सपोस करो मैं आपको बोलता हूँ के मेरा contribution ना 70 रुपए है ठीक है और VC का percentage ना VC का percentage है वो भी 70 परसेंट है तो आप मुझे बताइए के मेरा sales कितना होगा question मालक है आपको क्या दे रखा है contribution कितना दे रखा है 70 और VC का percentage कितना है 70 आप तभी किसी चीज को 100% पर ले जा सकते हैं जब आपको जो amount given हो और उसका percentage given हो यानि sir यहाँ पे तो very simple अगर आपने बोला VC का percentage 70 है तो इसका मतलब sir contribution का percentage तो हम बता सकते हैं कितने percent होगा contribution का that is 30% और आपको मैंने यहाँ पे क्या दिया है amount के terms में contribution आपको contribution amount के terms में पता है contribution percentage के terms में पता है तो आप 100% value find कर सकते हो कैसे करोगे sir तो sales is equal to क्या होगा यह formula लगा लगा लो यह आपको पता है percentage दे रखा इधर उदर करोगे आजाएगा आपको क्या लिखा होगे contribution की जगह पर contribution sales की जगह पर question mark और यह percentage की जगह पर percentage बागी मैं directly बता देता हूं कैसे आएगा sales is equal to 70 और divided by contribution का percentage 30 और into में क्या कर देंगे हम 100 that is आपका कितने आगे बताओ बताओ कितने है 233 जो भी आगया यह देख लीजिए क्या आपको contribution का percentage मिल जाए और contribution का amount मिल जाए तो directly sales निकाल सकते हो जवाब yes sir directly हम sales भी निकाल सकते हैं समझ में आ रहा है 233 बच्चों का जवाब भी आ गया 233 233 लेखिन क्या आप variable cost amount के terms में निकाल सकते हो यहाँ पर variable cost निकाल सकते हो निकाल सकते सर निकाला जा सकता है sales का ही तो था सर यह 70% किसका 70% होगा sales का now आपने sales तो find कर लिया है समझ रहे हो बात किसका percentage यह क्या है हमारा बताओ यह क्या हमारा sales है और यह जो मैंने वी सी का percentage बोला यह क्या था हमारा sales का ही तो percentage होता है ultimately तो अगर मैं इसका 70% निकाल लो तो कितना आता है बताओ ज़रा एक बार हां 163 पॉइंट वगरा छोड़ देना उसके उपर जाए ध्यान मत देना तो वी सी भी निकाल लिया समझ रहे हो बात यानि किसी का percentage दे दे और उसका amount पता चल जाए तो हम sales को निकाल सकते हैं है ना अगर चलो एक question मैं आपको देता है आप मुझे बताना फिर मैं इसे rub कर दूँगा यहां से मैंने कहा कि मेरा ना contribution का percentage है दियान देना contribution का percentage है 40% और variable cost है दिरे दिरे करता है आगे चलते हैं और contribution है 400 तो मेरा question mark है आप मुझे बताएए sales और दूसरा मुझे बताएए variable cost चलिए बताएए फटा फट क्या आएगा दो question मैंने पूछा आप से बहुत simple simple से question 163 हरियोम का अंसर आ गया 1000 रुपे अक्षे 60 नीशू 1000 आर्जू 1000 सेल्स 1000 और VC 400 सभी बच्चे 1000, VC 400 सभी बच्चों ने जवाब दिया तो सभी बच्चों ने मुझे सही जवाब दिया सर आपने पता है सेल्स कैसे निकाला क्योंकि आपको दोनों की percentage पता था और यहां पर फॉर्मूले में यह अप्लाई कर दिया या जैसे भी तो मैं क्या करूँगा सर 400 divided by 40 into 100 तो आपने 1000 निकाल लिया अगर आपको यह पता चलिया तो variable cost में निकाल लोगे आप लेकिन सर variable cost तो तभी निकालेंगा जब variable cost का percentage पता चले लेकिन सर हमें contribution का percentage पता है तो variable cost का percentage तो क्या होगा 100 minus country का percentage यही तो मैंने बता है अगर आप इस formula को दियान से देखे यह दोनों अपना से तो इदर उदर के निकाल ली सकते गया तो यह कितना आ जाएगा हमारा सर यह आ जाएगा quantity का percentage 40 था तो यह आ गया 60 आपने इसका जट से अब variable cost 600 आएगा कुछ बच्चे 400 बता रहे थे तो variable cost 600 आएगा आपका चार सो नहीं आएगा 600 आएगा साथ नहीं है भाई साथ नहीं है 600 है percentage के terms में 60 है अगर variable cost का percentage आप से पूछू कितना variable cost का percentage होगा 60 यानि सिंपल सी बात अगर मेरे को contribution बता दे 100 में से minus करके variable cost का percentage निकाल लेंगे अगर variable cost बता दे तो 100 में से minus करके contribution का percentage निकाल लेंगे 600 600 यहां तक हर बच्चो को clear है एकदम से point यहां तक clear है तो चलिए आगे question पे चलते है इसके बाद के कहानी आपको simple सी पता है बात है कि क्या होता है हमारा fixed cost होता है अगर fixed cost 10 रुपे है तो इसका घटा दे sales के level को बढ़ा दे या घटा दे तो हमारे fixed cost पे कोई भी फरक है लेकिन variable cost उसी परपोस्नेट परसंटेज में change हो जाता है जिस परपोस्नेट परसंटेज में हमारा बढ़ रहा है या फैर घट रहा है ठीक है चलिए अब एक सवाल देख लेते हैं क्या कहता है सवाल में मैं एक format बना लूँ छोटा सा फिर मैं सवाल को भी पढ़ दूँ आपके लिए मैंने अपने लिए बनाये दो कॉलम क्यों बनाया बाद में बताएंगे सबसे पहले हम present लिख देते हैं या फिर अभी कुछ भी नहीं लिख रहे है बिल्कुल ब्लैंक छोट रहे है इसको ठीक है पहले question हम पढ़ लेते हैं कहता है अब firm sales rupees 1 lakh एक लाग है दस लाग है 10 लाग 10 लाग का sales है variable cost 7 लाग का है यानि सवाल में आपको sales दे रहा है sir और sales जो है वो है 10 लाग का और variable cost कितने का है हमारा 7 लाग का यह दिखनी रहा होगा थोड़ा सा dark है and fixed cost जो दे रखा है 2 लाग का दे रखा है आपको debt debt क्या होता है sir debt करजा, liability, loan, debenture को debt भी बोलते हैं हम short form में कहता है debt दे रखा है आपको कितने का 5 लाग रुपए का और उसके उपर percentage दे रहा है आपको 10% what the operating and financing and combined leverage बोलता है भाईया बता दो आप operating, financing और combined leverage बताओ इस सवाल में exam में पूछा गया है कौन से year में जिसके पास book होगा देख सकते हैं आगे क्या कहता है सर if the firm want to double learning अब यह बाले ध्यान रखिए का पहले हमने यहां तक कर लेते हैं ठीक है उसके बाद फिर हम अगले बाले पार्ट पर आएंगे पहले आदा पार्ट कर लेते हैं फिर हम आगे पढ़ेंगे जो जो जानकारी दे रखा है उसको हम लिख लेते हैं सबसे पहले क्या दे रखा है यहां particular लिखना है आपने और सबसे पहले क्या दे रखा है हमें sales और sales कितने का है 5-6-0 minus में variable cost 7,00,00 इस में से minus करेंगे that is come contribution contribution 3,00,00 इस में से क्या minus करेंगे सर fix cost सवाल में fix cost 2,00,00,00 given है तो हमारे पास result आएगा that is हमारा EBIT अब EBIT आएगा कितना सर 2,00,00,00 minus करोगे तो कितने आ जाएगे 1,00,00, इस में से minus करोगे क्या सर interest examiner ने यहाँ पे चला की दिखाई आपको बताया है भाई साब हमारा करजा 5,00,00,00 का है और इस 5,00,00,00 के उपर हम ब्याद जो देंगे वो कितने percent देंगे 10% तो इसका मतलब सर यह 50,000,00 रुपे का आपका interest आएगा जो आपने find किया है अब जो आएगा निकल के वो आजाएगा EBT यहां तक अगर हर बच्चों को clear है और इसके बाद तीनो टाइप के leverage पूछे हुए है तो लोजी तीनो टाइप का leverage निकाल देते है DOL DFL और DCL इनका formula क्या होता है आपको इधर पहले लिखा था आपको याद भी होगा तो यहां पर मैं simply लिख देता हूँ सर क्या होगा contribution upon me EBIT इसका क्या होगा EBIT divided by EBT और इसका आपको पता है दोनों को multiply कर देंगा मैं लिख नहीं रहा formula अभी तुम लिखा ही था बार बार लिखके क्या करेंगे पहले वाले का देखा जाए तो क्या है तीन और दूसरे वाले का देखा जाए तो दो और combine का देखा जाए तो multiply करके छे हमने यहां तक के part को बड़े अच्छे से complete कर लिया किसी को कोई doubt है तो बताईए तीन दो छे बच्चों ने निकाल भी लिया चलिए अब आगे की कहानी पढ़ते हैं सवाल क्या कहता है कहता है if firm firm का मतलब business company if firm want to double earning before interest and tax यानि EBIT को firm चाहती है double कर दें double का मतलब जितना अभी है उसका दो गुना कर दें how much raise in sales sales में कितना बदलाव होगा need to be percentage basis आप बताईए कितने percent sales में बढ़ोतरी करनी पड़ेगी इसके दो method एक shortcut है एक long है पहले हम long method से पहले समझेंगे shortcut method से जब percentage change वाले दो साल का data होगा तो मैं वहाँ बताऊँगा अभी पहले हम normal समझते हैं तो सवाल क्या कहना चाहता है कि इसका EBIT double हो जाए EBIT double का मतलब क्या होता है सर EBIT double का मतलब है सर बड़ी सी बात है मैं इसी के साथ में line खीच देता हूँ यह बोलना चाहता है कि यह 2,00,00 हो जाए तो बताओ क्या होगा यही बोलना चाहता है समझ रहो 2,00,00 रुपे है ना अगर 2,00,00 रुपे हो जाए तो क्या होगा तो बही 50,000 तो fix है यह तो 50,000 ही रहने वाला है जितना पूछा है मुझसे कहीं ज़्यादा अंसर दे सकते हैं इसको मैं इस format में बता रहा हूँ तो सर यह कितना आ जाएगा हमारा ठीक है यह मैंने extra निकाला है हम इस से उपर की site जाने वाले है अब बताओ fix cost जो है इस level पी भी कितना रहेगा हमें नहीं पता कि sales कितना बढ़ने वाला है हमें नहीं पता मैं लिख देता हूँ यहाँ पे new new पूछा है हमें question मार का भी नहीं पता आप सभी अगर इस से agree करते हैं तो आगे हम बढ़ें चार लाग कैसे है समझ में आया अब आपको अच्छे से पता है कि sir आपका VC का percentage जो है वो आपको देख के ही पता चल रहा है इसलिए मैं लिख रहा हूँ directly अगर कुछ और अट-पता amount होता तो निकाल के दिखाता है सत्तर परसेंट है देख के पता चल रहा है हमें कितने परसेंट है बताईए पता लग रहा है कितने परसेंट है सत्तर परसेंट अगर आपको देख के ही पता चल रहा है ये कितने percent होगा अभी यही सीख रहेते न तो अगर आपको ये 30% पता है और amount भी पता है तो क्या sales निकाल पाओगे अभी बता है था मैंने तो sales निकाल सकते हैं नहीं निकाल सकते हैं बिल्कुल निकाल सकते हैं sir amount पता है that is amount क्या है हमारा 4,00,000 divided by आपका contribution का percentage तो formula ना आप 100 ना करें सिर्फ 0.3 करेंगे तब भी आ जाएगा क्योंकि मैंने 0.3 कर दिया या फिर आप ऐसे भी कर लीजिये जो आपके इच्छा है 4,00,000 divided by अरे divided by 30 into 100 कोई बात नहीं है बताइए क्या आया ये आ गया 13,333,333 रुपए 3,3,3 2,4,1,3 कम है 2,4,5 3,6 नहीं 6 बार 3 क्यों 13,333,333 अच्छा एक जादा हो गया मुझे क्यों लग रहा है कम है अच्छा ठीक है 2,4,6 6, मैंने 7,6 बार 3 आएगा ठीक है तो सर आपको न एक बात पता चल गई कम ये पता चल गया 1,2,3,4,5,6 क्या आप variable cost निकाल सकते हो कौन बच्चा variable cost निकाल पाएगा बताओ जलती कैसे निकलेगा variable cost पूछा नहीं है सवाल में सवाल में बोला है sales बता दो कितना होगा वो तो हमने बता दिया बस आप के लिए मैं जानना चाहता हूँ कि क्या होगा बताए variable cost क्या होगा 9,33,333 ये सिर्फ अब आप देखो अगर आपको इसके कोई भी components को double, triple कुछ भी बोले तो आप पूरी statement निकाल सकते हो मैं बस आपको ये बताना चाहता हूँ कहीं से भी कोई भी picture के निकाल सकते हो लेकिन उसके लिए आपको basic concept पताओना चाहिए क्या के contribution percentage, variable cost का percentage तभी निकाल पाओगे ठीक है आप ये भी निकाल पाओगे easily, DFL आपसे ये question पूछा जा सकता है exam में के EBIT double हो तो बताओ हमारा DFL, DECL और DOL कितना होगा पूछ सकता था तो भी आपको ये पूरी statement तो बनानी पड़ती तो इसी तरीके से बनाते हैं आप DFL निकाल देते हैं कितना है हमारा कितना है DOL चार दो आ गया और ये कितना आ जाएगा ये बढ़ जाएगा ना दो और डेड़ साड़े तीन चाटेगा बढ़ा रहे हो आप तो 1.33 और ये कितना आ जाएगा 2.66 आपको 66 ही होगा ना ठीक है सवाल जो पूचा है भी हमने आंसर नहीं दिया एक्जाम रख गयता है हाव मच रेज इन सेल्स सर आंसर सेल्स विल वी इंक्रीज रुपीज कितना रेज होगा सेल्स में तो 10 था 13 हो गया तो सेल्स विल बेंक्रीज यह रहा है तीन लाक तैंतिस हजार तीन सो तैंतिस रुपए ठीक है इंक्रीज के साथ बाय भी लगा दो तो बेटर है है ना सेकिंड कहता है नीड ऑन परसंटेज बेसिस वाइसा परसंटेज बेसिस के इसाफ से बताईए तो आपको बताया था जब दो बार का डेटा गीवन हो तो परसंटेज कैसे निकालते हैं याद है उसका गैप निकाल लेते हैं और पिछले वाला जहां से हमने डिफरेंस निकाला भूलेते हैं तो परसंटेज सेल्स कैसे निकलेगा इसी कल्टू चेंज इन सेल्स चेंज को ना मैं डेल्टा बना देता हूं यह डेल्टा ही होता है ना डेल्टा का मतलब क्या होता है सर ठीक है परसंटेज के लिए डेल्टा इन सेल्स डेल्टा इन सेल्स डेवाइड़ वा है डेवाइड़ वाइड़ कौन सा येर बेस येर कहलो आप तो यहाँ पर देखा जाए तो हमारा चेंज कितना है चार पांच एक दो तीन चार पांच ठीक है डेवाइड़ वाइ इन्टू में हंड्रेड तो ये परसंटेज चेंज होगा समझ में आरे बात इसको एक शॉटकर तरीके से भी कर सकते हैं लेकिन मैं सॉटकर तरीका सिर्फ करके दिखाऊंगा उसको अभी समझा नहीं पाऊंगा क्योंकि उससे एक और कॉंसेट जुड़ा हुआ है जब तक वो कॉंसेट समझ में नहीं आएगा तो नहीं आएगा सॉटकर तरीके में आपका सेल्स कितने परसंट बढ़ रहा है 100% बढ़ रहा है तो आपका परसंटेज चेंज इन सेल्स इस इकल टो परसंटेज चेंज इन EBIT divided by DOL percentage change in EBIT कितना था 100% divided by DOL कितना था present वाले का देखो 3 that is 33.33% दो line में answer खता लेकिन ये बना कैसे बहुत सारे questions होंगे थोड़े एक दिन का समय लो question को समभाल के रखो अगली class में concept पूरा का पूरा clear हो जाएगा दो साल का data आएगा तो हमारा समझ में आई बात आपको कि percentage change in sales मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ कैसे आया हमारा एक बार फिर से देखिए हमारे पास question ने क्या कहा कि EBIT को double करिए हमने EBIT को double करा EBIT double के बाद बोलता है FC जो यहाँ था वही FC लिया और हमने पहले से calculate कर लिया भाया यह 70% है तो यह 30% होगा हमने पहले concept देखा तो इसका मतलब सर यह 30% और यह 30% तो 30% के equal रखके हमने पूरी sales निकाल ली जो कि यह sales हो गया हमारा यहां का और इसी का कितने percent निकाल लिया 70% तो यहां पे आ गया है सीधा को सीधा अब इससे एक statement बना लिया हाला कि सवाल में ना तो यह बोला गया ना तो यह बोला गया हमने अपने इच्छा से निकाला गया अगर सवाल में आ जाए तो कैसे करेंगे हमने पूरा statement बना लिया अब percentage change निकालने का मतलब भईया इन दोनों का डिफरेंस ले लो इन दोनों का डिफरेंस क्या आ गया 3,333,333 रुपे divided by base year 10,000,000 into 100 हमारा एक परसंटेज sales का terms से निकल गया वैलकुल एक्जाम में बस इसने बोला था परसंटेज चेंज बताईए अगर बोलता है ना also verify the answer परसंटेज चेंज वाला ताकि आपको थोड़ा बहुत लगे कि हाँ ठीक है सर ऐसे भी हो सकता है जिस बच्चों को लेंदी लग रहा हो अभी सभी के shortcut हम आगे दीरे-दीरे देखते जाएंगे जैसे पढ़ेंगे यहाँ तक हर बच्चों को clear है सर VC से sales नहीं निकाल सकते परसंटेज में बिल्कुल VC से भी sales निकालना चाह सकता है आपको पता था एक बात एक और मैं बात बताओ जैसे हमें ये पता था ठीक है ना हम सीधा 70% भी निकाल सकते थे सीधा वेरियेबल और VC से भी sales निकाल सकते थे अगर मैं बोलू के भी आप बिना sales के आप VC निकालिए तो आप formula में पता है क्या लगाएंगे 4 लाग था और divided by कितने परसंट के 30 और आपको पता है VC का परसंटेज 70 है तो इंटू में 70 करिए सीधा आपका निकल के आएगा डारिक्ली है यानि मैं सर बताना चाहूं तो जितने एक amount है उसका percentage नीचे रखी है इसके बाद जो आपका मन करता है percentage उपर multiply करते जाए अगर आपको 70% निकालना है 70% निकालिए, 40% निकालना है, 40% निकालना है 20% निकालना है, 20% निकालिए, 100% निकालना है, 100% सेल्स को हमेशा 100% मानते हैं इसलिए मैं starting में क्या लिख देता हूँ इन्टू में 100 और अगर आप VC निकालना चाहते हैं तो VC का percentage आपको अल्रेडी पता था 70, आप 70 लिखके भी निकाल सकते हैं तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नि अब इसके ना जितने बच्चे हैं न वो अपने अपने खुदी एक फॉर्मूला और एक खुदी शॉटकट डेवलप करते हैं तो हर बच्चे का ठीक माना जाता है मैं हर तरीके से बता दूँगा जोभी बेस रहेगा outros निकाल अपना जाता है सर, 30 पूच रहें कैसे आया अगर आपको वेरियेबल कॉस्ट पता modest पंट है कि ये 70 पंट है ये 70 पंट है तो वेरियेबल कॉस्ट सतर पता है तो country आपको पता ही चल गया 30 आएगा देखो यहाँ पर बताया है तो formula 100 is equal to VC percentage plus में country percentage format का कुछ भी heading नहीं होगा बस यहाँ पर calculation income statement कह सकते हो computation of income statement या सरफ income statement कह सकते हो और assets कुछ नहीं लिखते हैं या फिर उपर लिख सकते हो calculation of operating leverage, financing leverage, combined leverage clear है यहाँ तक? एक और सवाल देखें यह सवाल percentage change वाला है third अभी नहीं करेंगे अगली class के लिए बचा कर रखते हैं जो 2 साल का data है उसमें काम आएगा बहुत simple सा होता है एक यह सवाल है आपके सामने लेकिन इस सवाल को करने से पहले मैं आपको फिर से कुछ चीज़ें सिखाना चाहता हूँ ध्यान से देखिएगा आपने economics में इस terms का बहुत ज्यादा use किया है और पहले भी कहीं न कहीं use किया हुआ है यह term तो formula 1 होता है हमारा break even point जिसको मैं short form में और जो भाई साब बच्चे हैं न किसमें management account become honors के बच्चों के कुछ के पास management account है semester 5 वाले बच्चों के पास उनका तो पूरा एक chapter है जिसमें से सिर्फ इस break even point के उपर 15 नमबर का सवाल आता है सिर्फ break even point के उपर पूरा का पूरा chapter है वो तो sir break even point क्या होता है break even point का मतलब समझो पहले आप sir break even point वो level होता है जहां पे हमारी सारी के सारी fix cost recover हो जाती है उसको बोलते है break even point जहां पे हमारा वो sales माल लेते हैं मेरा जो sales है sales that is हमारा hundred का है ठीक है and minus variable cost variable cost माल लो 70 का है तो बचे कितने 30 और अगर मेरा fixed cost भी 30 है तो हम जो profit है वो तो 0 आ गया न तो वो level जहां पे हमारा no profit no loss होता है उसको क्या बोलते हैं break even point बोलते है या फिर हम बोल सकते हैं जहां पे sales is equal to TC हो जाए सर यह क्या बोल दिया आपने sales is equal to total cost total cost का क्या formula होता है total cost हमारे दो चीजों के मिला के बनता है BC plus में FC यह सारे management account पे हम सीखते हैं लेकिन अभी आपको इतना detail मैं जितना बता रहा हूं समझ मा रहा है ओके नहीं तो भी कर लेंगे वो तो ठीक है break even point का formula जो होता है न वो होता है सर फिक्स cost divided by दो बातें लिखा जा सकता है यहां पे मैं लिखिन दूसरी बात निए contribution की बात करूँगा यहां पे divided by contribution यानि cpu cpu समझ में आदेगा cpu क्या है सर यह पूरे full form नहीं लिख देते हैं fix cost divided by contribution per unit unit के हिसाब से ठीक है यहां फिर एक formula और भी होता है fix cost divided by contribution का percentage जिसको हम ना कई बार इसी को हम pvrb भी बोलते हैं profit volume ratio pvr इसको क्या बोलते हैं profit volume ratio contribution के percentage को हम profit volume ratio भी बोलते हैं यह क्या है सर इसका full form है सर profit ratio ठीक है अब सर आपको यहां पे अगर मैं यह दे दूँ और आपको यह पता चल जाए और यह पता चल जाए तो इन दोनों में से कोई भी एक तो आप fixed cost निकाल सकते हो यह formula इसलिए बताये जा रहा है ताकि आप क्या निकाल पाओ fixed cost क्यूंकि fixed cost जरुत पड़ेगी आपको degree of operating leverage निकालने में बिना fixed cost के क्या operating leverage निकालनोगे नहीं होगा वो तो one होगा हमसे अब कभी भी पूछ लो बोलो सर एक firm का न fixed cost है ही नहीं मैं बोलूँगा operating leverage one है जाओ उससे क्या होगा आगे तो हो नहीं सकता minus वगरे तो होगा नहीं वो सर example ले लेते हैं पहले मैंने बोला सर sales है sales है हमारा 1000 ठीक है contribution contribution percentage मान लो 30 और break even sales मान लो 900 आपने निकालना है fix cost सर BES क्या है break even sales है सर BES क्या है break even sales है ठीक है समझ रहे हो आपको क्या निकालना है fix cost तो सर formula के अंदर put कर लो ना एक बार में आ जाएगा क्या होगा सर break even point given है बिल्कुल given है 900 is equal to FC given है सर बिल्कुल given FC कितने FC नहीं given भई निकालना है यह तो और percentage contribution का 0.3 कर लो इसको cross multiply करो बच्पन से तो यही करते आए हैं तो कितने आ गए सर 270 आ गया fix cost देखो कितने आसानी से fix cost हमने निकाल लिया समझे अगर यही मैं CPU देता cost per unit देता cost per unit क्या है सर माल लो example number 2 मैंने sales बताया 10 रुपे पर unit and VC बताया मैंने 6 रुपे पर unit और मैंने break even sales बताया सर break even sales बताया मैंने 1000 unit यह भी unit में ही दे रहा हूं सब कुछ ही unit में तो आपका CPU क्या होगा contribution per unit CPU is equal to SP minus में VC selling price per unit minus में VC यही सीखा है contribution का तो formula तो क्या है सर यहाँ पे हमारा 10 minus में 6 is equal to 4 आजाएगा सर 4 क्या है यह contribution per unit अब formula लगा के निकालना जा सकता है नहीं निकाला जा सकता सर बिल्कुल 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 निकाला जा सकता है कैसे निकाले सर निकाल देते है 1000 fix cost पता है क्या no CPU पता है क्या 4 multiply कर यह क्या आगया 4000 is equal to ठीक है यानि amount के terms में दे दे पूरे में तब भी कर सकते है वैसे भी कर सकते हैं आईए अब आपने अगर इतना समझ लिया है न और इसको इतना डिटेल में आपके एक्जाम में नहीं पूछा जाता है management account में बहुत डिटेल में आईए आपको सरफ यह formula बताने के लिए मैंने थोड़ी बहुत time लिया आपका अब चलिए आज आईए यहाँ पर question पर जो हम question करना चाह रहे है यहाँ पर break even point है आप पूछते सर break even point क्या होता है यह बता दो हमें इसलिए मैंने पहले ही बता दिया भाई break even point को concept को उपर ले जाते हैं चलिए सर बढ़े question कहता है x corporation has estimated that for a new production break even point यानी break even point सवाल में दे दिया इसने break even point दे दिया सर और unit के terms में है और कितने है 2000 if item sold 14 per unit और selling price भी दे दिया कितने 14 and cost department currently sorry cost department has currently identified the variable cost 9 पर यानी variable cost 9 कौन बच्चा बताएगा contribution मैं आपका वेक कर रहा हूं फटा फट बता दिजिए कौन बताएगा contribution कितने हैं कौन बताएगा contribution कितने हैं बच्चों ने fix cost से निकाल के दिखा दिया अच्छा पहले वाले question था है इसमें contribution बताएगा कैल्कुलेटर चला रहे हैं कल्कुलेटर कोंट्रिविशन निकालने के लिए 5 रुपे सिंपल सी बात है 14 में से माइनस को रहा है 5 है 5 रुपे 5 रुपे 5 रुपे 5 रुपे सभी बच्चों का जवाब आ गया दिया का जवाब आ गया अर्श का आगया राम का आगया सभी बच्चों का लगबग लगबग जवाब आगया हरियोम का आगया बिल्कुल सही जवाब तो चलिए सर आगे बढ़ते हैं कुश्चन की तरफ calculate degree of operating leverage for sales volume पच्छिस सो यूनिट and तीन अजार यूनिट what do you इसके आगे का कुश्चन साहिद कट गया क्या है इसके आगे बढ़ना भाई पूरा कुश्चन लगाया करो क्या है what what do you enter the degree of operating leverage sales volume पच्छिस सो यह उपर नीचे होगया शाहिद what do you there a difference if any there a difference if any चलिये कोई नी हम तीनो leverage निकालने थे हैं यहाँ पर थोड़ा सा ना typing error कहलो वो कुछ ठीक है तो आगे दिखते हैं तीनो type के leverage निकालने और कितने यूनिट पर पच्छिस सो यूनिट पर तीन हजार यूनिट पर तो चलिये दो कॉलम बना लेते हैं एकदम फटा-फट से फूर्ते में निकल जाएगा यह तो और यह जितने भी सवाल कर रहे हैं ऐसा मन समझना यह सवाल आसान है तो हो रहे हैं तो पेपर में नहीं आएगा सारे कोशन एक्जाम में आए हुए हैं कितने यूनिट पे बोला गया सर एक यूनिट पच्छिस सो पे और एक यूनिट कितने पे सर तीन हजार पे पर्टिकुलर सबसे पहले क्या लेंगे हम सर सेल्स अब बात करते हैं सर सेल्स की सेल्स की हम बात करें तो सेल्स कितना है सर पच्छिस सो यूनिट पे कैसे निकालेंगे सर बड़ा असान है सर पच्छिस सो और सेलिंग प्राइस 14 रुपए तो इंटू में 14 एक का मैं करके दिखा रहा हूँ दूसरा का आप खुद कर लोगे तो पच्छिस सो मल्टिप्लाइब है 14 कितने होते हैं बताइए फटा फट से आप 2500 इंटू में 14 35,000 अगला आप खुद बताइए 3000 इंटू में 14 तो 42,000 हो माइनस में वेरियेबल कॉस्ट सर दे रखा है वेरियेबल कॉस्ट चिंता करने की कोई जुरत है नहीं तो वेरियेबल कॉस्ट क्या होगा सर 2500 इंटू में 9 दे रखा था 9 तो कितने हो जाएंगे ये 3000 इंटू में 9,927 27,000 हाँ है लाइन ना हाँ चलो कोई नहीं देख लेंगे कितने 22,500 ठीक है अब क्या निकलेगा तीनों लीवरेज निकालना है न इसमें कहता है calculate degree of बस operating leverage निकाल दो बात खतम सर फ उपरेटिंग भी बोला है न calculate the degree of operating leverage for sales volume सर फ उपरेटिंग निकालना है contribution क्या आगया ये बताओ 12,500 और इसका क्या आगया 15,000 सर यहां तक तो आसान है बस हमारा operating leverage निकल ही जाएगा अगर आप मुझे क्या पता दो और FC पूरे question में नहीं है तो FC अब हमें निकालना पड़ेगा कैसे निकालेंगे सर ब्रेक इवन पॉइंट दे रखा है ब्रेक इवन पॉइंट इन इस इकल टू FC डिवाइड़ेड़ वाई CPU CPU क्या होता है central processing unit क्या होता है contribution per unit ठीक है ना क्या होगा contribution per unit अक्षे का आ गया ठीक है तो ये हमें 2000 पहले से दे रखा था ब्रेक इवन पॉइंट आप सवाल में देखिए question में देखिए पहले से 2000 गीवन था FC नहीं पता तो FC को FC छोड़ देते हैं CPU हमने निकाल लिए 5 तो ये that is आ गया हमारा कितने 10,000 आ गया तो अब यहां पे भी क्या होगा हमारा 10,000 यहां भी क्या होगा 10,000 चलिए सर अब आगे हमारा EBIT सर EBIT माइनस करेंगे 2500 माइनस करेंगे 5000 DOL निकाल देंगे सर DOL क्या कहता है सर DOL कहता है country divided by EBIT contribution क्या है सर A और B कर दो 5 बहुत खतरनाक है यह आगे चलो बस यही सवाल में पूछा था अब यहां पे मैंने formula भी लिख दिया यही calculate कर लिया examiner एकदम खुस हो जाएगा अगर आप और detail में करना चाहते हो तो side में कर सकते हो यह सवाल आपके exam में 7 नंबर से लेके 8 नंबर के बीच में हर बार पूछा जाता है और यह भी exam वाला ही question है एक तरीके से प्रोग्राम ओनर्स हर अब प्रोग्राम ओनर्स के चक्कर में नहीं पढ़ना आपने सवाल आ रहा है कर रहे हो बात खतम यह तो मेंगा पढ़ जाता है फिर आपको कभी कभी ठीक है D.O.L. 5 D.O.L. 3 बिल्कुल सही जवाब सभी ने जवाब दे दिया था अंकित का भी आ गया था तो फिक्स कॉस निकालना भी बच्चे सीख गए है यहां तक clear है सभी को एक और सवाल हो जाए इसमें भी पहले concept कराना है हमें क्योंकि यहां पर दे रखा है fix ऐसे turnover ratio पहले यहां तक देखिए सभी को clear है अगर बोलते हैं एक सवाल और हो जाए तो कर लेंगे नहीं तो कल करेंगे कल भी class होगी अभी regular class चलाओंगा मैं अबकी क्लियर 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 येस साक्षी क्लियर recall एक सवाल और next class sir ओके पहले हम यह देख लेते हैं कि last class में हमने कुछ चार से पांच questions किये थे chapter कौन सा चल रहा है sir लीव रही जो बच्चे नए student है उनको पहले दो classes लेनी पड़ेगी यानि आपके content section में है वो लीजेगा आपको समझ में आएगा exactly आज क्यूंकि जो बच्चे नए directly देखेंगे तो शायद उन बच्चों को आज समझ में ना आए कल तक मैं बोल सकता था समझ में आ जाएगा लेकिन आज थोड़ा सा advanced question भी हमारा होगा ठीक है तू लेट तू लेट चलिए सर अब हम ने क्या क्या कर लिया हमने leverages में सबसे पहले formula स्टार्टिंग करते हैं operating leverage क्या होता है operating leverage होता है हमारा contribution divided by EBIT और हमारा financing leverage क्या होता है EBIT और अगला कौन सा होता है combine leverage जिसे हम बोलते है contribution divided by EBIT इसमें 2 साल का भी data होता है वो आज ही हम cover करेंगे format है simple सा income statement है income statement में क्या होता है सर सबसे पहले होता है sales sales में से क्या minus करते है variable cost तो जो result आता है उसको क्या बोलते है contribution contribution में से क्या minus होता है fixed cost जो result आता है उसको बोलते है EBIT फिर interest करते हैं minus फिर आता है EBIT और ऐसे continue रहेगा हमारा चलिए सर इसके अंदर हमने कुछ basic concept और फिर हमने कुछ practical questions भी देखे थे यह सारे last class में हमने questions कर लिये थे आज हम और भी इससे आगे question करेंगे that is यह हमारे सामने एक और question है और homework नहीं दिया था आज homework भी दे देंगे आपको चलिए आपके book का ही question है क्या कहता है question देखते हैं और question सीधा start करते है देखे सर simple question है कहता है आपको अभी पहले unique क्या है इस question में एक आपको balance sheet given है uniqueness क्या है आपको इस question के अंदर balance sheet given है sir earning before interest and tax sir मुझे question 2 बता दो sir मुझे कल के question में जिसके doubt है कल वाले question में last में रुक के देख लेगे सामने slide दिखाऊंगा voice raise आप hand raise करोगे और hand to hand clear हो जाएगा उनका doubt ठेक है ना पहले हम एक question कर लेते हैं कहता है सर equity share capital है retain earning है आपको याद होगा मैंने सवाल में retain earning भी बताया था क्या होता है dividend में से जो बच जाता है long term debt है तो sir इसके उपर आपको ब्याज निकाला जा सकता है अगर असी हजार है तो इसके उपर ब्याज बनेगा सर आठ हजार current liability fixed assets and current level क्याता है the company total asset turnover ratio sir total asset turnover ratio दे दिया total asset turnover ratio इसका formula आपको पढ़ा होगा आपने क्या formula होता है sir sales upon में total asset यह formula होता है जिन बच्चों को formula नहीं पता मैंने formula लिख दिया कि total asset turnover ratio में sales divided by total assets कहता है fixed operating cost यानि sir आपको fixed cost भी दे दिया इसने that is आपके पास एक लाक आगे कहता है variable cost percentage 40% आपको VC दे दिया 40% और the income tax rate 30% यानि आपको IT income tax rate 30% जो जानकारी given है मैं सिर्फ यहां पे plot कर रहा हूं अभी question नहीं उतार रहा हूं ऐसा नहीं के मैं आगे करने जा रहा हूं calculate the company different type of leverage different type of leverage का मतलब अलग अलग type के जितने leverage है उसको different type of leverage कहते हैं जैसे operating leverage, financing leverage और combine तीनी हमारे leverage है इससे ज़्यादा leverage है नहीं face value of equity share 10 rupees each हमारे और given the face value equity share 10 rupees each सिर्फ इसके अंदर पूछा गया है different type of leverage लेकिन हम इस question में EPS भी निकाल के देख लेंगे क्योंकि face value shares का दे रखा है और हमें shares भी पता है तो that is EPS भी हम निकाल लेंगे sir format तयार करते हैं जो format सीखा था वही format है कोई बदलाव है नहीं format के अंदर जो statement सीखा था exactly वही format बनाने वाले है चलिए चलिए एक ही साल का बनाएंगे न डेटा को ओहो कि स्रिफ एक साल का डेटा बनाने हैं यह आ गया amount यह आ गया particular सबसे पहले क्या होगा sir sales अब मजे की बात पूरे question में sales ही नहीं दिया चीक है sales नहीं दिया लेकिन आप क्या देखोगे यहां पर आपको इससे related अगर sales निकालना है तो यह formula apply करना पड़ेगा क्यूंकि आपको stock total asset turnover दे रखा है अब इस formula में रखेंगे हम और यह formula मुझे समझाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है आपने 12th standard में भी आपने debtor turnover ratio, stock turnover ratio, asset turnover ratio सीखा हुआ है आपने corporate account के अंदर भी कहीं न कहीं देखा होगा जिनको नहीं पता तो ऐसा नहीं कि ratio पूरा इस्तमाल होगा मातर एक आद ratio है जो कि इसमें दे देते हैं जैसे कि sales वाला और एक debt equity ratio debt upon equity अब बाकी कोई ratio इस chapter में नहीं आने वाला तो आप जितने भी student है यह सोच के बिलकुल भी ना घबराए जो बच्चों को लगता है आर इसमें ratio भी सीखना पड़ेगा सिर्फ एक ही question ऐसा है ratio का तो सर आपको यह इसने कितने दे दिया सर यह तीन दे दिया आपको तो तीन यहां लिख लिए sales की जगा पर sales रख लेते है total assets क्या होता है balance sheet का जो total होता है नहीं इसी को क्या बोलते है हम total assets total assets कितना है हमारा तो सर आप cross multiply करके आप sales निकाल सकते हो बड़े आसानी से कितने का छेला बताईए किसी बच्चे को कोई doubt sales कैसे आया बता भी दिया आसिम ने बता दिया पर्थम ने बता दिया छेला प्रुपए यस का आ गया ठीक है सभी बच्चों को समझ में आ गया छेलाक रुपए आ गया तो मैं sales की जगह पे sales plot कर दू अब minus क्या करें sir अब variable cost का क्या दे रखा है 40% दे रखा है तो इसका 40% अगर हम निकालेंगे तो क्या होगा 2,00,00 अब यहां तक सभी बच्चे को clear है तो क्या आ गया contribution that is 3,00,00,00 अब minus क्या करेंगे fixed cost fixed cost question में given है एक लाक बच्चा कितना 2,00,00,00 इसका नाम क्या देंगे EBIT पहले यहां तक देख लो हर बच्चे को clear है यहां तक अभी प्यूस regular class चल रही है आपका regular class हम ले रहे हैं इसलिए आज की class रखी है तो कुछ बच्चों को confusion हो सकता है maybe time table नहीं announce हुआ हो last class में अभी regular class लेंगे 10-12 दिन regular class रहेगी ताकि आपका एक unit यह वाला खतम हो जाए फिर alternate कर देंगे अभी फिलाल regular class लेंगे और 2 घंटे की class की timing कर दिया तो उसके साब से रहेगा आगे देखते है सर क्या है और minus में interest सर interest कितने का है आपका question में given है 10% यानि interest tax rate है 30 क्या है income tax है वो तो interest किस पे निकालोगे सर loan पे loan क्या है मातरिक debenture तो ये आगे आठ हजार हर बच्चों को clear है आठ हजार bracket लगाना चाहते हो तो लगा लीजिए नहीं लगाना तो कोई बात नहीं ऐसे भी कर सकते हैं मैंने लगा दिया इस question में इसलिए सब जगह लगा दिया 250 ये क्या गया profit before earning ही लिखते है ना हर जग earning लिख रहे हैं तो earning ही लिखते हैं चलो अब इसमें से क्या minus होगा सर minus कर देते हैं tax क्योंकि मैं EPS भी निकाल लेता हूँ हाला कि question में नहीं बोला है लेकिन इसमें निकाल लेते हैं तो tax minus करेंगे tax कितना होगा हमारा sir tax हो जाएगा हमारा 75 600 अब minus करके क्या result आएगा profit after earning after tax या pet बोल लो minus करो क्या आता है एक लाख 76,400 अब हम EPS निकालेंगे तो क्या होगा इसको divide कर देंगे number of share से number of share that is number of shares कितने है sir मैं इधर बता देता हूँ निकालके sir हमारे total 60,000 था और एक share 10 का तो number of shares 60,000 divided by 10 तो कितने हो गए तो number of shares हमारा 6000 आ गया और divide करोगे जब इन दोनों के बीच में तो आपका आ जाएगा earning per share 2.2 यानि EPS हमारा 2.94 समझ मैं अब गलत आ रहा है 29 आएगा अच्छा हाँ 29.4 ठीक है अब सर एक और सवाल का point तो मीन तो रही गया different type of leverage operating leverage financing leverage combine leverage अगर आपने ये statement तयार कर लिया तो ये सारे के सारे leverage निकालना बहुत आसान है सिर्फ formula पता होना चीए तो इसलिए इस सवाल में मैं formula ना लिखके मैं तीनो टाइप का यहाँ leverage फटा फट से निकाल देता हूँ आपके answer को check करने के लिए DOL बता दो बच्चो DFL बता दो TCL बता दो देखते हैं DOL किसका आता है 1.38 DFL 1.03 और 1.42 ठीक है Question number 5 Done किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताईए सभी का जवाब आ गया सभी का जवाब आ गया निदे, नेशू, परदीप दिया, भावना सभी का जवाब लगबग लगबग आ गया हर कसी किसी को clear है तो हम अगले सवाल पे चले clear है बिल्कुल आ गया इस सवाल को आप decide करेंगे कि मुझे करना है कि आपको करना है पढ़ लीजे सवाल आपको decide करना है अब देखो इतना आसान इससे ज़्यादा क्या मदद करेगा examiner जो हम statement बनाते थे उन्होंने बना के दे दिया सब कुछ निकाल के और बोलता है you are required different type of leverage both of the firm, दोनों firm का निकालो और हम तो इससे पहले तीन firm का भी निकाल चुके है और कहता है their relevant risk position तो जिसका ज़्यादा leverage वो ज़्यादा risky और जिसका कम leverage वो कम risky यह करा दे या हो जाएगा देखते हैं कितने बच्चे बोलते हैं कि करा दो यह भी कर लेंगे, कर लेंगे हो जाएगा, बिल्कुल सही तो इसके उपर homework हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा बिल्कुल सही, ठीक है? अगले question पर चलते हैं यह थोड़ा सा interesting लग रहा है मुझे चलिए, एक और question आपके सामने पहले एक पार हम सवाल समझ लें question को समझ लेते हैं, फिर करेंगे कहता है, the kernel recreation limited company का नाम है, company का नाम से क्या करना? manufacturing a full line of आपका lawn furniture वगरा बनाता है, the average selling price 2500 रुपए का एक selling price है और variable cost 1500 रुपए पर unit है, यानि भई में contribution का percentage या उसका एक और नाम बताया था profit volume ratio अगर आपने last class का register आपने सामने रखना है आपने ताकि आप अच्छे से समझ पाए, ठीक है, चलिए, find the degree of operating leverage, ओ लो ये degree of operating leverage बोल रहा है, बस operating बोलता है, लेकिन आप 4000 पर बताना, 5000 पर बताना, 6000 पर बताना, 6000 पर बताना, यारी हम आपके साथ थोड़ा सा खेलना चाहते हैं, के हर अलग level पर आप बताओ, क्या degree of operating leverage होगा, सिर्फ operating, financing भी नहीं, combine भी नहीं, ठीक है, दो सवाल तो answer मिल गया, क्या हमारा operating leverage बढ़ या घट सकता है, production of sales से, and the break-even point, अगर break-even point से, अगर हमारा ज़्यादा sale हो, तो क्या फरक पढ़ रहा है leverage पे, और break-even point से कम sale हो, तो क्या फरक पढ़ रहा है leverage पे, वो तो जब हम practical अभी question करेंगे, तो समझ भी आएगा, what conclusion would be the, आपको बताना है क्या actual में हुआ क्या है, बहुत आसान है ये भी point, by what percentage EBIT will be increased, क्या percentage increase होगा EBIT का, if company sales should be increased by, अगर हम अपना sales 10% बढ़ा दें, EBIT पे कितना फरक पढ़ेगा, from the production and sales level 8000, और हमने क्या करा, अपना sales कितना कर दिया, increase कर दिया by 10%, लेखिन 8000 के level से count करना है आपको, 8000 last level है, उससे 10% और बढ़ा देंगे, तो क्या फरक पढ़ेगा, तो एक एक करके, आराम आराम से, एक एक point को हम solve करते हैं, ऐसा नहीं के बहुत जल्दी फटाफट फटाफट कर लेना है, पहला point, break even point, break even point, मैं short form में लिख रहा हूँ, और आपको last class में लिखवा दिया था इसका, क्या होता है हमारा, fix cost, upon में, यहाँ पे CPU आ सकता है न, क्यूंकि आपको per unit cost पता है, है के नहीं, यहाँ क्या आ जाएगा CPU, तो sir, answer मिल गया, fix cost कितने हैं, 50 लाक, और divide CPU sir, CPU, CPU, CPU यहाँ निकाल देते हैं, CPU होता है sir, sales minus में, VC, sales है पच्चिस सो, और VC है पंदरा सो, unit, तो एक unit का CPU आ गया, हजार, तो इसका answer आएगा, sales break, even point, यह unit में आ जाएगा sir, क्योंकि CPU से unit आता है, 30 घटा दे, 5000 unit, अब देखो, हमारे, अगले question में, 4000 unit पे भी है, तो 4000 पे देख लेंगे, बढ़ रहा है, 5000 पे भी, 6000, 8000 उसके इसब से बताएंगे, 5000, 5000, बहुत बच्चों का answer आ गया sir, 5000, 5000, और 5000 है अबार, ठेक है, अगला point क्या है, different, different level, level पे हमें leverage निकालना है, स्रिफ operating, यहीं पे हो सकता है, point number one done कर चुके हैं, यहीं कर लेते हैं, point number two space बनाके, चलिए sir, कितने level हो गए, एक, दो, तीन, चार level हो गए न, यानि चार column, एक, दो, तीन, चार, और एक increase वाले के लिए भी मैं कर लेता हूँ, extra 5, हाला कि उसके लिए आप अलग से करना, मैं यहीं करके दिखा देता हूँ, sir, एक कर रहेंगे हम किस पे, 4000 unit, 5000 unit, 6000 unit, 8000 unit, और यह extra बनाया है, तीसरे question के लिए, चौत्छे point के लिए हम बाद में करेंगे, ठीक है, sir, सबसे पहले sales, तो 4000 unit into में selling price के है, 2500, एक मैं करूँगा, बागी आप करेंगे, बताइए, 10 लाक, क्या है, 1 करोड, एक करोड ना, पांस से करो तो, 125 लाक, बहुत ज़्यादा digit हो रहा है, इसको simple करते हैं थोड़ा, सारे digit लैक में है, ठीक है, तो कितने हो गया है, एक करोड यानि 100 लाक, 125 लाक, और 25, 500 लाक, 8, 200 लाक, सारे मैंने लैक्स में कर दिया, ठीक है, यानि 100 है तो 100 लाग है यानि 1 करोड है यह समझ लेना आप 125 लिखा है तो 125 लाग यानि 1 करोड 25 लाग है 500 लिखा है तो 500 लाग यानि 1 करोड 50 लाग है और यह आपका पूरे 2 करोड ठीक है माइनस VC VC बोलता है हमारा सर 1500 के इसाब से है तो चार हजार इंटू में तो साथ लाक और पांच हजार इंटू में पिछहत्तर लाक इसके बाद पंदरा नब्वे लाक और आठ एकसो बीस लाक यहां तक ही ले जाते हैं क्या आगे हमारा कॉंट्री चालिस लाक पचास लाक साथ लाक और अब माइनिस क्या करें एफ सी सर एफ सी तो एफ सी है यह तो हर जगा पचास लाक ही रहेगा ना और ये क्या गया हमारा सर ये तो माइनस में पहुँच गया माइनस दस लाक जीरो दस लाक अब डी ओ एल निकाल लो देखो डी ओ एल जितना कम होगा न वो एक से उपर कमपेर करना अगर माइनस में चला गया तो और खतरनाक फिर तो आपकी कमपनी गई क्योंकि आप ब्रेक इवन पॉइंट पे नहीं हो अगर आप लॉस में चल रहे हो तो इसका मतलब आपका फिक्स कोस रिकावर नहीं हो रहा एक हमारा एक से उपर देखना होता है और एक से नीचे है तो वो तो बहुत डेंजरस जोन है भाई आप खुद देखो ना कमपनी दस लाग के नुकसान में बैठी है इसका जीरो प्रोफित इसका दस लाग का लॉस है आप सेल्स को बोलोगी के बढ़ी है तो मैं बोलोगो भई यह पांच हेजार बढ़ी है कम से कम ठीक है तो इसके बाद हम D.O.L. निकाल लेते हैं हर किसी का इसका D.O.L. निकालेंगे तो क्या जाएगा minus 4 कितना danger रही है तो इसका DOL निकालोगे तो कितने आ जाएंगे 50 और 0 infinity हटाओ 0 इसका क्या आएगा 1 point कितने आ रहे है 6 और इसका 80 तो break-even point के बाद ये न break-even point के पहले का sale है और ये break-even point का sale है ये break-even point के बाद का sale है हमारा break-even point के है सर हमारा break-even point 5000 unit का है ठीक है अब हमारा जो दूसरा point था ये complete हो गया सिर्फ degree of operating leverage ये सारे leverages पूछे थे जो मैंने बता दिये तीसरा point कहता है क्या operating leverage break-even point से क्या फरक पड़ता है तो अगर हम break-even point से कम पे रहेंगे तो operating leverage very high break-even point जैसे के बाद जैसे जैसे sales बढ़ेगा हमारा operating leverage क्या होता जाएगा कम हो जाए रहेगा और हमारे लिए सबसे better कौन सा है सर सबसे better 8000 वाला है जहाँ पे हमारा operating leverage minimum है सबसे कम है तो इसलिए ये हमारे लिए best माना जाएगा 2.66 ठीक है यहाँ तक clear है हर किसी को अगले point fourth point पे आते है पहले तीन point बोलिए मैंने तीन point done कर दिया इसके conclusion लिखना है आपको आपको book में लिखा हुआ मिल जाएगा conclusion वहाँ से लिख सकते हो लेकिना book में है conclusion लिखा हुआ इसमें देखते हैं किने है question नहीं है clear और even though मैं कहूंगा कि आपना एक के बाद हमारा leverage को justifiable क्या होता है एक के बाद अगर एक से कम जैसे minus आ रहा है न है तो इसको hyphen डाल के छोड़ सकते हो इसके आगे आप minus 4 न लिखके hyphen डाल दोगे कि भाई इसका तो leverage हम करी नहीं सकते क्योंकि ये तो loss में ही चल रहा है हमेशा point के बाद का point हम discuss करते हैं ठीक है आगे देखें fourth point कहता है what percentage of EBIT will be increased EBIT का क्या percentage increase होगा company sales should increase by 10% from the production level 8000 तो भाईया अगर 8000 से increase करोगे तो ये मैं question number 4 के लिए करने जा रहा हूँ 8000 का 10% यानि ये कितने हो जाएंगे बढ़ा दिया अब 8800 को आप 2500 से multiply करो 220 बढ़ा कमाया हाँ ठीक है 220 8800 को 1500 से 132 और 220 मैं थोड़ा long method अपना रहा हूँ ये 88 और सर फिक्स कॉस्ट तो महान है 38 क्या पूछा इसने कि हमारे EBIT पे क्या percentage increase होगा तो पहले EBIT ये था ये था तो अगर percentage change की बात करें तो last class में formula लगवाया था किसी को याद रेजिस्टर open करके देखो निकाल के बताओ देखने कौन बच्चा इसका जवाब देता है last class में बताया था मैंने कि जब दो साल का data given हो या दो time का data given हो दो unit का data given हो तो उसका percentage कितना variation हुआ कैसे निकालेंगे previous पहले लेंगे difference और divided by previous year और into में 100 तो भहिया difference कितना है percentage change के लिए formula क्या होता है सर difference divided by base year तो सर हमारे सवाल में कितना difference है base year क्या है चलिए बता दीजिए आप 26.6 जवाब आ गया 26.6 26.6 बहुत बच्चों का जवाब आ गया क्लियर है कोई दिक्कत ये question भी हमारा done हो गया देखो तो आपको बस हाइफन लगा देना है उसका justify नहीं कर सकते ओपरेटिंग लिवरेज आप उपरेटिंग लिवरेज उसी का बता सकते हैं जहां पर आपको कुछ positive income मिल रहा हो तभी बताएंगे कितना आपका उपरेटिंग पर इंपक्त आ रहा है कंक्लूजन मैं कंक्लूजन वैसे लिख दूँगा आपके बुक में भी लिखा हुआ है मैं सिंपल एक बर समझा देता हूँ के कंक्लूजन में क्या होगा पहले point में कोई conclusion नी है दूसरे में कोई conclusion नी है तीसरे में conclusion है कि सर अगर break even point से हमारा कम हो जैसे 4000 unit और 5000 unit पे हमारे लिए कोई beneficial नी है operating leverage हम नहीं define कर सकते लेकिन 6000 और 8000 unit पे operating leverage define हो सकता है और best operating leverage माना जाता है जो कि less हो सबसे तो इसका मतलब सर 8000 वाला point हमारा ठीक है यह होगा दूसरे का conclusion तीसरे का conclusion क्या होगा सर what the percentage तो percentage increase होगा बस इसमें तो answer लिखना है कोई conclusion लिखना है इसका एक shortcut भी है जिस shortcut को मैं percentage change वाला topic जैसे आएगा मैं बता दूँगा इसका होता है हमारा कितने परसेंट निकला हमारा कितने परसेंट बढ़ाई है दस परसेंट ना और दस परसेंट divided by यानि अगर मैं इसका formula लिखू ना फिर formula लिखूंगा तो मजा नहीं आएगा आपके mind में question हो जाएगा जिसको कर अगली क्लास में मैं इसको शॉट कट भी करवाऊंगा होता है ओपरेटिंग लिवरेज इंटू में percentage change in sales फॉर्मूला ओपरेटिंग लिवरेज इंटू percentage change in sales यानि 10 इंटू में 2.6 सीध आंसर आ जाता है तो उसको हम अगली क्लास में देखेंगे कल वाली क्लास में सारा difference यानि कल ये chapter खतम हो जाएगा आपका कोई doubt point 3 को अच्छे से लिखवा दे मैं content में डलवा दूँगा पूरा return बुक वाले जो ने लिखा हुआ है और थोड़ा easy language करके डलवाई दूँगा point number 3 sir 8800 कैसे आया इसके अंदर ये point number 4 के लिए solution है इस पे 10% add on किया है 10% बढ़ा दिया है तो 8000 का 10% बढ़ाएंगे तो 8800 आएगा last वाला point last वाले point के अंदर आप यहाँ पे ये देखो कि पूछा EBIT में कितना change आएगा तो आपका 8000 से change चेक करोगे तो मैंने इसी को इस्तमाल कर लिया तो 8000 से यहाँ से यहाँ changes की बात करें तो देखो 8 changes है और base क्या है 30 divided by base रखा into 100 और यहाँ गया 26.6666 percentage होगा यह 667 कर दो वो matter नहीं करता एक बार यह question देखिए क्या हो जाएगा आपसे यह हमने first class में करा था इस type का question एक बार यह देखिए क्या आप question करोगे तो homework में डाल देंगे कहता है you are required operating leverage, financing leverage, combined leverage of two company आपको capital दे दिया मतलब अभी यह मुझे कराना पड़ेगा debenture दे दिया, sales दे दिया, fc दे दिया, अहाँ हो जाएगा फिर तो देखो आपको sales दे दिया, output unit है यानि selling unit debenture, debenture चार लाख रुपए के आप उपर interest निकाल लोगे, that is 12% आप देख लीजिए मैंने आपके सामने question रखा, पड़ लीजिए फिर बताइए हो पाएगा नहीं हो पाएगा अगर आपसे हो जाएगा तो homework में रख देगे इसको बताइए हो जाएगा क्योंकि एक दो question आप भी practice कर लोगे तो better रहेगा हो जाएगा maximum बच्चे कह रहे हैं sir हो जाएगा capital का कुछ नहीं करना अगर आप EPS निकालना चाहते हो तो इसके तुरू निकाल सकते हो 10 रुपे का एक share मान लेना जैसे मैंने पिछले वाले अभी सवाल में किया वाइस question नहीं बोलता निकालने को हम भी नहीं निकालेंगे चलिए दो homework मिल गए आपको इस पर आजाते हैं देखिए question में क्या कहता है the capital structure of Radhika limited consist ordinary share capital और इनके पास share capital 10 लाख रुपे का है जिसकी एक की value यह है number of shares निकल सकता है and debenture दे रखा है आपको 10 लाख रुपे का 10% यहां से ब्याज निकल जाएगा selling price per unit दे रखा है variable cost per unit दे रखा है fixed expense दे रखा है आपको 2 लाख रुपे income tax rate दे रखा है आपको 30% the sales level expected आपको 1 लाख unit पे सारा काम करके बताना है 2 आपको 1,20,000 unit यानि एक एक लाख unit से लेके एक लाख बीस हजार unit पे एक करके दिखाना है you are required percentage increase in earning per share यानि EPS में कितना percentage earning बढ़ जाएगा तो simple सी बात है एक एक लाख पे निकालेंगे एक एक लाख बीस अजार पे निकालेंगे difference लेके percentage निकालेंगे degree of financial leverage एक लाख unit पे एक लाख बीस अजार वो तो निकाल ली देंगे कौनसा यहाँ पे operating नहीं पूछा कौनसा पूछ लिया डिग्री ऑफ ओपरेटिंग लिवरेज एक लाख और एक लाख बीस अजार देख रहे हो कोश्चन कैसे लंबा किया जा रहा है एक ही बार बोल देते हैं डिफरेंट टाइप अफ लिवरेज निकल दो बात कतम आगे कहता है comment on the behavior of operating and financial leverage ओपरेटिंग और financial leverage के behavior यानि बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है घट रहा है तो क्यों घट रहा है in relation to increase production एक से एक बीस में production गया तो क्या होगा हाला कि देखा जाए तो ये question इतना मुश्किल है नहीं करी लेते हैं फिर नहीं है तो बस दो साल का डेटा है point बहुत सारे बना दिये हैं इस question को डराने के लिए और exam में पूछा गया है एक लाख एक लाख सर सेल्स अब सेल्स देखिए कितने एक लाख यूनिट पे मैं एक का बता देता हूं इंटू में सेल्स दे रखा था 10 रुपे पर यूनिट तो 10 लाख और 12 इंटू 12 लाख ठीक है माइनस वी सी तो सर एक लाख यूनिट है और एक छे रुपे का है छे लाख और 12 लाख और 12 लाख भी सजार बताईए कॉंट्रिबूशन सर चार लाख चार लाख असी अजार माइनस एफसी सर एफसी तो बताई रखा है हर लेवल पे क्योंकि कंपनी तो एकी है ना इसके बाद आ गया इबी आईटी दो लाख और दो लाख असी अजार माइनस इंट्रस्ट सर इंट्रस्ट आपका डिबेंचर डेट दे रखा था डेट इस दस लाख का स्वरी यह रह दस लाख रुपे का डेट है और दस परसेंट तो एक लाख आएगा मैं यहा निकाल देता हूँ दस लाख का इंट्रस्ट परसेंट देट इस वन लाख और वन लाख अब आजाएगा इबी टी एक लाख और एक असी माइनस कर दो यहां से टेक्स टेक्स है सवाल में तीस परसेंट है तो तीस अजार 54,000 अब आजाएगा हमारा EPS के Earning Per Share कहलो या फिर Earning For Equity या EAT लिख लेते हूँ 70,000 और 16 अब एक एक कुश्चन बताते हैं कहता है कि Percentage Increase Earning Per Share में क्या Percentage Increase होगा Per Share को तो यही बटेगा ना इसमें percentage कैसे पता करोगे कितना इंक्रीज हुआ वही डिफरेंस तो इसको थोड़ा कुश्चन तो देख लिया हमने जगह बना ले थोड़ा साफ कर देते हैं इसको जीरो भी साफ हो गया Percentage Change in EPS क्यूंकि ultimately यही पॉइंट EPS में बटना है ultimately यही तो बटेगा सोचो तो आप EPS निकालोगे फिर चेंज निकालोगे तो कोई माइने नहीं रखता आप सीधा इसी का डिफरेंस लेके कर सकते हो हाला कि EPS में निकाल देते हैं चलो Number of Shares Number of Shares Number of Shares देखा जाए तो यह कहता है कि भाईया एक दस लाग का है सो रुपए का एक है तो दस अजार और यहां भी दस अजार यहां जाएगा कितना जीरो पॉइंट यहां क्या आएगा बताओ डिवाइट करो 7 EPS और यहां बताओ 12.6 अब इन दोनों का डिफरेंस ले लो EPS बोला है तो तो कितना 5.6 डिवाइड़ बाई 7 कितने परसेंट चेंज आए बताओ कोई बता सकता है है बस 80 80 परसेंट चेंज आगया बच्चों ने बता भी दिया सर 80 परसेंट 80 परसेंट 80 परसेंट सभी का जवाब आ गया लग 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 80 परसेंट अधिती जायद नीशु अभिशेक दिया सभी का जवाब आ गया सर 80 परसेंट ठीक है चलिए चलिए आप सभी का आंसर आ रहा है इसका मतलब आपको सब कुछ समझ में आ रहा है इस चप्टर में अब दूसरा पॉइंट कर ले फर्स हो गया सब्सक्राम क सब्सक्राइब कर दो गया 1.55 ये लो इसका भी आंसर मिल गया हमें सभी बच्चों ने आंसर इसका भी दे दिया अब का अगला कहता है DOL निकालो तो DOL के आएगा 4,00,00,00,00,00 और 4,80,00,00 divided by 280, 1.71 comment on the behavior of operating financing leverage increase production of the 1 to 120 तो आप देखिए यहाँ पे financial leverage दो है और यहाँ पे financial leverage घट गया और same operating leverage भी हमारा दोनों जगह पे DOL degree of operating leverage ठीक है तो हमारा behavior क्या है जैसे जैसे हमारा production level बढ़ेगा यानि एक बात तो आपको समझ में आ गया होगा sales बढ़ाओगे तो operating leverage क्या होगा घटता जाएगा क्योंकि operating leverage, financing leverage यह सब किस पर depend करते है fixed cost पर यह दोनों तो जैसे जैसे sales बढ़ाओगे तो fixed cost का दवाव कम आता जाएगा आपके उपर और जैसे जैसे fixed cost का burden आपके उपर कम आएगा आपका काम करने का तरीका और expand हो जाएगा उस case तो यहाँ पर fixed cost आपके earning का ही पराबर का fixed cost है यानि one रहता है तो दो है तो जितनी आपकी earning है earning देखो कितना है दो है और fixed cost भी कितनी है दो है यहाँ पे आपके earning के double तो नहीं है earning के बराबर नहीं है earning से थोड़ा जादा है जो की आगे हमारा कितना 1.7 यानि इस से 30% का कम है एक तरीके से देखा जाएगा तो best आपके लिए कौन सा है मैं best पे mark कर देता हूँ यह best और यह best conclusion again same बताईए कोई doubt Yes का अंसर, अधिती का, राम का, नीशू का, अर्ष का किसी का कोई doubt clear है भावना Yes no doubt clear, प्रिती क्लियर कनक क्लियर गुपता अनिश क्लियर डिया क्लियर चलियर बहुत अच्छी बात है सभी बच्चों का clear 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 अंशू का कहना है सर एक बार आज की क्लास एक homework हमने आपको ये वाला question दे दिया और एक homework आपको ये वाला question दे दिया अगली क्लास में ये chapter पूरी तरीके से हो जाएगा खतम एक ये एकदम छोटा सा question है मैं करा दो दूँ लेकिन मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे भी मैं long वाला करा दूँ और ये आप homework में करने के try करिएगा homework में करने के लिए try करिएगा बाकि मैं अगली क्लास में shortcut method कैसे बना नहीं बना उस पे बताऊँगा अगले point पे आ जाओ ये बहुत simple question है बस इसमें पता कितनी बार करना पड़ेगा एक ये plan है एक ये plan है plan है है वही आपको operating ये भी मैं करा दूँ और चलो बारबा question percentage eps ये भी difference से ले लेंगे चलो बागी के तो मैं करा दूँ ये छोटे छोटे सा question है यानि चार से पांच question रहते है जो मुझे कराना है एक दो question आपने करना है चलिए अब किसी बच्चे का कोई doubt है तो doubt पूछ सकते हैं screenshot नहीं ले पा रहे हैं हाँ screenshot नहीं लगेगा आपको अभी वीडियो थोड़ी देर में मिल जाएगा आप देख के note कर लेंगे और ये जितने भी screen पे हैं लिखे हुए आपको ये pdf format में मिल जाएगा everything is clear ओके चलिए फिर मिलते हैं next class में अब जिन बच्चों के कुछ एक doubt थे वो पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं बागी हम मिलेंगे next class के अंदर next class कल है और कल की timing 7 वजे exact रहेगी और कल इस chapter को हम पूरी तरीके से complete कर लेंगे फिर अगला chapter होगा हमारा cost of capital का ठीक है जिसको नोटिंग बगरा करना है वो नोटिंग कर ले थैंक यू गूट वेलकम वेलकम गूट डाइट six point अंशू का है six point eight का second point second point कहता है degree of financial leverage एक लाख यूनिट पे और एक बीस दोनों यूनिट पे तो हमने एक लाख यूनिट और एक बीस पे निकाला ही है अगर आपका doubt है hand raise कर सकते हो आप हाँ जी दिक्षा बताईए कोई doubt है तो कोई doubt है आपका speaker तो on है yes दिया बताईए कि एक मिनेट रुखे एक मिनेट मैं लगा लूँ क्योंकि आवाज थोड़ी से ब्रेक हो रही है एक मिनेट दीजेगा भी दुबारा प्रिपीड कर देना बस मुझे एक ही मत करनेक्ट है यहां से हता देते हैं करते हैं कुछ अजी बताईए दिया अब बताईए आप जिस जिसके डाउट है मैं एक एक करके ले लेता हूं मैं यहीं बैठा हूं कहीं जाना नहीं हाराम से जाएंगे घर अगर दिया मेरी वाइस आप तक आ रही है तो आप बता दीजे प्लीज पता नहीं मेरे पास आवाज क्यों नहीं आ रही है इस जितकत है आई आप ने कहां साइद आपने कहा कि दो लीवरेजिस में जो डिफरेंस आता आप दुबारा एक बार बता दीजिए क्योंकि उस्टाम आवाजी नहीं आई मुझे बिल्कुल भी और हैड फ्री भी लगाया तो नहीं हाँ जी आ रही है आपने क्या कहा बैस्ट होता है मतलब तीनों क्या हो आपने क्या बताए तीनों जितना कम होगा वो बैस्ट रहेगा हमारा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आप मुझे बता देंगे कुन सा कुश्चन है तो मैं पढ़के यह आपको एक्स्प्लेइन करता हूँ पेज नंबर 153 पे अच्छ, MCQ, question 9, which combination is generally good of the firm, higher of operating leverage, higher of financial leverage, lower of operating leverage, lower of financial leverage, high of operating leverage, low of none of this, तो आपको इसमें क्या confusion बताया आपने? हाँ, हाँ. C, high the operating leverage, अब इसके अंदर ना, यहाँ पे दो decisions, देखो questions के अंदर अलग decision बनते हैं, और यहाँ पे अलग decision बनते हैं आपके, चीक है ना? तो यहाँ पे इन्होंने दे रखा है high और low, तो high और low का आपका, चलिए मैं अगली class में इसके उपर पूरा theory बता दूँआ, तो clear हो जाएगा, चेंज वाले में आ जाएगा यह point. हाँ हाँ, sales combined leverage होता है, sales upon में ebt नहीं, आपका contribution upon में ebt, लेकिन कई बार percentage के case में sales upon में ebt भी आ जाएगा, percentage sales upon में, तो वो change में आता है, वैसे आपका sales और contribution लगबग लगबग एक ही होता है, sales upon में ebt भी कर सकते हो, या contribution, बागी हमें priority contribution को देना होता है. हाँ, तो eps अब देखो, जहाँ पे हमारा, अब tax नहीं है, जहाँ पे tax नहीं है, इसने क्या कर रखा है, कौन सा कुश्च नहीं है? sales and eps, combine leverage, use, measure the relationship between, ebit, eps, pet, eps, sales, eps, or sales, ebit. तो आप देखोगे, तो simple सी बात है, इन तीनों में से CE correct जा रहा है, suppose करो tax है ही नहीं, tax नहीं है, तो हमारा eps ही ebt बन जाता है, tax ना होने के case में. जो पुराने चप्टर थे ना, उसमें न, working capital बगएरा, उसके मैं अलग से ले लूँ, अब तो मैं ले सकता हूँ, doubt, तो उसके अलग से class conduct कर दूँगा, पिल्कुल. Unit 5 मुझे दुबारा करवाना है, तो जो जो doubt है ना, मैं वही करवा दूँगा, दुबारा में भी. तो बताइए, तो दुबारा करनेक्ट करना है, यस, अरश, बताइए कोई doubt, हां जी, बताइए कोई doubt है, किसके बाद मतलब के कमेंट कैसे कंकलूजन कैसे देना है यह पूछ रहे हैं आप मैं लिखके ही डाल दूगा यह अगली क्लास में मैं सामने दोनों के कमेंट लिखके सामने डिस्पली कर दूँ आप नूट कर लिजेगा चीक है चलिए student सर आपने टेक्स कैसे निकाला था टेक्स कैसे निकाला था मैंने टेक्स दे रखा था कुशन में 30% और मैंने इसका 30% निकाल दिया था ठीक है तो चलिए मिलते हैं next class के अंदर और फिर कली class है कली इस chapter को खतम करेंगे फिर इसके बाद एक और बहुत interesting chapter स्टार्ट करेंगे that is cost of capital good night, take care मिलते हैं next class में perfect, अब ठीक है ओके चलिए तो हम क्या देख रहे थे leverage और आज leverage के दो questions भी कर लेंगे और साथ के साथ जो doubts अगर दो question में थे वो भी continue कर लेंगे ठीक है न आज हम दो साल का data जो दे रखा होता है उसको भी देखेंगे चलिए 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 सर अभी तक leverage में क्या क्या देख लिया हमने leverage में हम पहले formula के point of view से discuss कर लेते हैं leverage को calculate करने के न वैसे कितने टाइप के leverage थे हमारे तीन टाइप के leverage थे सर्व कौन कौन से leverage तीन टाइप के हमारे एक है हमारा when simple data given जो अभी तक करते आएं वो simple data था एक साल का दे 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 थे एक साल in the sense के एक बार का data दे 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 थे जस्ट उसी को करना था when more than one year data जब हो या फिर percentage change वाला data आपको दे दे तो कैसे calculate करोगे ठीक है सर इस वाले case में तो तीनो फार्मूले बड़े simple simple थे वहाँ भी simple ही है इस वाले case में आपने बता है सर D.O.L. अगर होगा तो बहुत simple सी बात है हम कैसे निकालेंगे D.O.L. के case में हम कर देंगे contribution divided by ABIT सर अगर हमारा क्या होता है सर D.FL होता है तो हम क्या कर देंगे E.B.I.T divided by E.B.T सर अगर हमारा D.C.L. है तो सर अगर हमारा D.C.L. है तो तो क्या करेंगे very simple आप ये भी कर सकते हो D.O.L. इंटू में D.F.L. ठीक है या इसके जगह पर आप क्या कर सकते हो contribution divided by E.B.T इन केस आपको E.B.T नहीं पता चल रहा तो वहां पे आप E.P.S. भी लिख सकते हो अभी पता चल जाएगा मैं करवाद हुआ कुछ बच्चों को दिक्कत आई होगे सर E.P.S. बोल रहा है कहीं पर जब percentage change होता है तो अगें तीन ही data निकालने होता है हमें क्या क्या होता है अब फिर से हमें D.O.L. निकालना होगा लेकिन D.O.L. का formula क्या हो जाता है percentage change मैं change के लिए delta बना रहा हूँ ठीक है न percentage change in E.B.T या मैं इसको थोड़ा सा न अलग तरीके से लिखना चाहूँगा क्योंकि यह तो हो गया आपको समझ में आ गया होगा थोड़ा अलग से इस वाले केस में तीन बाते होंगी D.O.L. is equal to percentage change in E.B.T divided by percentage change in sales priority sales रहेगा या फिर contribution अगर sales नहीं पता तो contribution दूसरे फॉर्मूले की बात करें D.F.L. इसका फॉर्मूला था percentage change E.B.T या फिर अगर आप यहां पे E.P.S. भी ले सकते हो कोई फरक नहीं पड़ता दिवाइड बाय परसंटेज चेंज in E.B.I.T percentage change in E.B.I.T सर तीसरा D.C.L. percentage change in E.B.I.T divided by percentage change in sales या फिर जो combine करके हमें multiply करके निकालते थे वो तो यहां पे भी रहेगा तो कुछ एक फॉर्मूला यह है जिसके help से आपको operating leverage या combine leverage निकालना है जहां जहां पे आपको बोला जाता था कि इतने percent sales increase हो गया जैसे एक question हमने किया था कि इतने percent अगर sales increase हो जाए तो बताओ तो हम इस formula की मदद से percentage change क्योंकि हमारा जो leverage है न leverage basically क्या बताता है कि आपका changes क्या आ रहा है fixed cost की बज़े से और हम normally इसमें comparison करते है data कि हम अगर क्योंकि आपको अगर पता चल जाए एक digit की data पर अगर मैंने बोला 5000 unit sale है उसी के उपर आपने operating leverage निकल लिए तो कोई फाइजा नहीं आपको एक 6000 unit पे भी निकालना पड़ेगा तब compare कर पाऊगे हाँ भाई better है या फिर नहीं better है उसके इसाब से तो जब कभी वी आपको percentage के format में गीवन हो अब आप एक चीज़ नोटिस करना फॉर्मूले को याद करने का या रिमाइंट रखने का सिंपल सा तरीका है इसका जस्ट अपोजिट हो गया यहां पे contribution या मैं यहां पे sales भी लिख देता हूं तो देखो यहां पे क्या हो गया अपोजिट हो गया EBIT और यह नीचे आ गया चेक करो है ना यहां पे क्या हुआ EBIT अपोन EBT यहां उल्टाओ गया तो फॉर्मूले याद रखने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है आपको सिंपल वाले अगर याद है तो आप यह easily follow कर सकते हो जब आपको comparison या percentage के terms में आपको पूछा जाए तो इस तरीके से आप निकाल सकत हो EBIT क्या होता है हम पहले discuss कर चुके sales contribution क्या होता है हम पहले और बागी सारे चीज़ों पर हम पहले already discuss कर चुके है कि किस तरीके से क्या रहता है ठीक है मैंने इससे related एक homework दिया था आपको इससे related एक homework दिया था calculate change in EPS if sale expected increase by 5% अब change वाला आ गया ना और EPS की अगर हम बात करें तो EPS कहां use होता है sir micro economics done हो गया अच्छा बच्चे कह रहे हैं हो गया हो गया ठीक है देखिए तो आप क्या कर सकते हो अगर आपको DFL पता है तो आप easily percentage निकाल सकते हो जैसे इस वाले सवाल में आपको information given था EBIT profit profit before tax और क्या दे रखा था हमें fixed cost कहता है calculate the percentage change in EPS EPS में कितना percentage change होगा अगर हमारा increase हो जाए कितने percent से 5% से क्या increase हो जाए sales अब आपको यहां पर क्या चाहिए sales की बात कर रहा है तो sales किस-किस point में आएगा एक तो sales हमारा किस point में आ जाएगा अगर हम formula की बात करें तो sales एक तो इस वाले format में आ रहा है लेकिन हम EPS नहीं निकाल सकते हैं यहां से change एक इस वाले में आ रहा है ठीक है लेकिन आपको यहां पर क्या चाहिए DCL निकालना ही निकालना पड़ेगा अगर आपने DCL नहीं निकाला तो नहीं होगा तो simple सी बात है यह आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो और shortcut तरीके से भी कर सकते हो तो अगर इसका जिस बच्चों ने answer बोला सभी बच्चों ने बोला कि सर हमारा तो आ गया है answer मैं फिर चलिए सर सबसे पहले क्या लिख लें हम sales question में नहीं given छोड़ देते हैं सीधा क्या दे दिया question ने EBIT दे दिया question ने क्या दे दिया EBIT minus में VC नहीं दे रखा भी छोड़ देते हैं अब contribution नहीं दे रखा लेकिन निकाला जा सकता है minus में क्या करते हैं fix cost और उसके बाद क्या आता है हमारा सवाल ने यह दे दिया है यानि EBIT कितने है 11,00,00 अगर fix cost हमें given है कितना 7,00,00 तो यह minus करने के बाद ही आया होगा तो हम इसको plus कर देंगे तो आजएगा 18,00,00,20,000 ठीक है अब इसने क्या पूछा EPS में are expected to increase by 5% कहता है calculate the percentage change in EPS EPS में कितना होगा अगर हमारा sales कितना बढ़ जाए 5% से बढ़ जाए तो sales बढ़ना और contribution बढ़ना बात एक ही है ठीक है sales बढ़ना या contribution बढ़ना बात एक ही है क्योंकि मैंने देखो कहीं कहीं पे आप ध्यान से देखो तो कहीं कहीं पे मैंने यहाँ पे आपको sales और contribution दोनों लिखा है क्योंकि variable cost sales unit के terms में ही change होता है हमें से है ना variable cost जो होता है sales unit के terms में होता है तो जैसे आपने पहले एक बार जो simple हमने सीखा था उससे भी कर देते हैं इस सवाल को और दूसरे से भी कर सकते हैं तो यहाँ पे डी वेल निकल जाएगा डी वेल क्या आएगा बताओ डिवाइड कर तो इसको जल्दे से 1.6 यह आगे डी वेल अब हम चाहते हैं कि हमारा sales कितना increase हो जाए 5% एक column इदर बना लेते हैं तो 5% sales तो नहीं पता लेकिन contribution को increase कर सकते हैं 5% बढ़ा दीजिए 19,11,000 fix cost सेम रहेगा minus 7,12,11,000 मैं long method ले रहा हूँ उसके shortcut पर आ जाएगे और क्या interest वगेरा दे रखा है आपको सवाल में कुछ नहीं दे रखा तो अगर मैं इसमें से minus कर दूं interest जो नहीं पता तो वो 0 होगा तो इसका मतलब सर अगर वो 0 हुआ तो हमारा ebt भी कितना आ जाएगा लेकिन हाँ profit before tax दे रखा है तो बीच का difference interest होगा एक मिंट मैंने थोड़ा से इसमें न एक point आगे ले जाना है अभी DFL छोड़ देते हैं यहाँ गया profit before tax और इसी को हम क्या बोलते हैं पता है ebt जो कि हमें question में given था क्या given था question में 3 लाग 20 अजार और यहां के बीच का जो difference रहेगा वो क्या रहेगा interest तो हमारा देख लेते हैं 11 लाग 20 अजार हां 8 लाग कितने आ गये है सीधा 8 लाग है ठीक है तो interest भी same ही रहे गए हां भी मैं दोनों method से करके दिखा रहा हूं long भी और short भी अभी बस 5 मिनट दीजिए क्योंकि मुझे comparison करना है न यहागा 4 लाग 11 ठीक है यहाँ पे हमें अब देखों यहाँ पे eps है और eps हमेशा eps is equal to अब ध्यान रखना eps कई बार eps is equal to आपका ebt हो जाता है अगर आपके सवाल में tax का rate ना given हो tax no given समझे बात क्योंकि tax मान लो 0 तो फिर उसके बाद minus करके तो eps ही आ जाएगा वो वही आ जाता है एक बार कई बार eps ebt को मतलब बराबर ही मान लेते हैं एक बार को अब eps का मतलब तो वैसे earning per share होता है लेकिन हम यहाँ पे share से divide ना करके हम simply मान सकते हैं जो यह profit बचा है न यह eps ही के बराबर ही है क्योंकि total के form में वही eps ही आएगा अब हम पहले dul निकाल ले वैसे dul की जोरत है नहीं पूछा ही नहीं है हमें चाहिए क्या dfl हमें eps किसमें यूज होता है financial leverage में तो dfl चाहिए dfl निकालो इसका क्या है एक लाख ग्यारा लाख बीस अजार divided by 3.5 आप भी चेक करना क्या रहा है 3.5 अब हमारे sales कितना बढ़िया 5% हमने बढ़ा दिया 5% sale एक तरीके से नहीं गीवन था मैंने बोला contribution sales को इमानलो बढ़ा दिया अब पूछ रहा है कि भाईया eps में कितने percent increment लगेगा अगर हम sales को increase कर दे 5% तो eps में एक तो हम यहाँ से change निकाल सकते हैं eps में changes आ जाएगा कैसे इन दोनों का difference 3.2.000.000 minus 3.2.000.000 minus 4.000.000 91 और divided by base ले लो base क्या है हमारा 3.20 into में 100 तो कितने आ गए कितने percent मेरा अलग क्यों हा रहा है हाँ 28.4,3,7,5 एक तो यह हो गया अभी अभी formula लिखा है हमने कहां चले गया भर भर किदर चला जाता है यह लिखा है एक अगर आपको DFL पता हो तो आप आराम से क्या निकाल सकते हो percentage change in EPS क्योंकि आपको DFL आप पता चल गया आपको EBIT percentage change पता है ठीक है और आपके बाद इसके बाद आपको EBT यानि EPS percentage automatically difference आपका आ जाएगा लेकिन इसके लिए आपको दो चीजों को पता होना जरूरी है एक तो हमें पता है था पहले से दूसरा आपको percentage change in क्या निकालना पड़ेगा EBIT कितना percent change है और एक आपका फिर EPS निकल सकता है तो इस वाले सवाल के अंदर देखा जाए तो हम इस method से हमने दोनों चीजे निकाल लिया दूसरा निकालना दूसरे आपको percentage वाला method बता है आप करना चाहते हो तो गर सकते हो फिर आपको क्या निकालना पड़ेगा ultimately आपको एक और निकालना पड़ेगा percentage change in EBIT percentage change in EBIT क्या है थोड़ा सा lengthy हो जाएगा यह हम बस experiment कर रहे हैं और कुछ निकालना ग्यारा लाख बीस हजार माइनस बारा लाख ग्यारा हजार नाइनटीवन divided by ग्यारा लाख सर यह आगया 8.125 इंटू में 100 है implied आप मान लीजिएगा ठीक है इसके बाद हमें क्या करना है formula रखना है percentage DFL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT DFL क्या आया था बताओ 3.5 percentage change in EBIT यहाँ EPS रख दो percentage change in EBIT क्या है 8.125 multiply कर लिज़े इसको 3.5 से तो वही आगया हमारा examiner आप से कभी भी यह नहीं कहेगा कि आपको यही तरीके से करना है वह आपकी मर्जी है बस इस सवाल में इस question में हमें क्या पता चला कि सर अगर हमें sales का percentage बोले या contribution का percentage बोले बात बराबर होता है क्योंकि variable cost और इनके बीच में combination की बात करें तो same ratio में percentage change हो रहा होगा ठीक है ना अगर हमें और भी अगर हमें sales निकालने को बोला जाए क्या हम sales निकाल पाएंगे यहां अगर जब तक हमें या तो contribution का ratio दे देता है या हमें variable cost का ratio दे देता किसी क्या भी दे देता है तो हम निकाल पाते यहां पर हमें question को इसी तरीके से करना होगा यह वाला जो part हमने किया है that is यह working note में चला जाएगा और fair part आपका यह माना जाएगा जो formula लिखके कर सकते हो आठ लाख 91,000 बच्चे बता रहें interest आठ 91,000 बच्चे बता रहें interest देखना चेक करो एक बाद ठीक से minus करो नहीं यहां पर कैसे बढ़ेगा थोड़ी interest भी fix रहता है interest भी आपका क्या रहता है fix रहता है और fix cost भी वो बदलता नहीं है हाँ मैं अब सारे questions करूँगा interest कैसे आया? interest देखिए आपका कैसे आया मैं बता देता हूँ आपको यह point आपने निकाला यह point आपने निकाला और यह वाला आपको देखो यह वाला आपने गीवन था और यह वाला भी गीवन था तो इन दोनों के बीच का difference हमेशा interest आईगा यह difference है क्या है यह difference? difference वाला मैंने क्या करा? यहां से सिर्फ percentage increase कर दिया कितने percent? सवाल मैं खुद कह रहा था 5% तो मैंने 5% बढ़ा दिया इसलिए increase का हो गया अभी और भी खूब सारे questions करने हैं जो कि समझ में आ जाएगा कॉलम में PBT PBT तो दे तो रखा है profit before tax है न तो इसको EBT कह लो या कह लो PBT दोनों बात एक ही है earning before tax या profit before tax दोनों का मतलब ही एक ही है ठीक है? चलिए और भी questions करते हैं फटा फट बस मुझे practical questions ही करने यह formula बस आपको थोड़ा remind कराना था यह सबसे last में करेंगे या यह homework दूँगा एक मैं करके दिखाऊंगा बाकी homework दूँगा है बहुत simple बस समझाना है चलिए आ जाएए इस वाले सवाल पर हमने last class में कितने question कर लिया है मुझे तो याद भी नहीं है difference कैसे लेते हैं जो starting के class में बताया था दोनों के बीच का difference divided by base year into 100 ऐसे percentage difference निकल जाएगा हाँ बिल्कुल EPS को माइनस करके भी निकाला जासा है ठीक है पहले यहाँ देखिए आप question करते हैं फिर आ जाएगे फिर उसी point पर मैं format बना लेता हूं फटा फट कितने data है यह भी देख लेते हैं पहले एक पर पढ़ लेते हैं question है ना कहता है the share capital of company company का share capital दे रखा है which share of face value 10 रुपे का एक तो मैं यहाँ लिख देता हूं number of shares आ गया तो 10 लाक divided by 10 is equal to 1 लाक आ गया the company has a debt 6 लाक 10% तो यहाँ of the firm 30,000 unit per annum और selling price है आपका 5 रुपे and variable cost है आपका 3 रुपे the fixed cost दे रखा है आपको 2 लाक रुपे the company tax का rate है 35% अब जब tax का rate दे देना तो उस case में हमारा EBT और EPS अलग होगा उस case में ठेक है क्योंकि बीच में क्या involved होगे हमारा tax वाला point आ गया if sales increase by 10% calculate अब sales आपको increase करना है तो सर एक पहले present वाला तो निकाल ले तभी तो sales increase करेंगे है सर present present में कितने unit थे हमारे सर ये 3 लाक unit और कहता है अगर हमारा sales 10% increase हो जाए तो 10% increase होने का मतलब 3 लाक 30,000 unit पे बात कर रही है है ना समझ में आया पहले 10% कैसे increase हुआ अब sales की हम बात करते है सर सेल्स कैसे निकालेंगे 3 लाक इंटू में एक का कीमत 5 रुपए है सवाल में कह रखा एक का कीमत कितने 5 तो 3 इंटू में 5 15 लाक सर माइनस कर दो variable cost variable cost कैसे निकालोगे 3 लाक unit और 3 रुपए का एक unit question में given है 3 रुपए एक unit तो कितने 9 लाक आप increase वाला भी कर दो 3.3 इंटू में 5 तो 15 16 लाक पचास अजार 16.5 लाक और 3.3 इंटू में 3 9.9 लाक ठीक है यह क्या गया contribution कितने आगे 6 लाक यहाँ पर क्या गया contribution बताओ यहाँ पर last class देखो हो जाए मेरे हिसाब से तो best है कितने 6 लाक 60,000 आप बताते जाएं यह बस छे साथ बिल्कुल सही छे साथ 26 लाक लिख दिया एक बच्चे ने 6 साथ ठीक है माइनस क्या कर दे हम fix cost fix cost क्या दे रखा है अब क्या गया हमारे पास EB IT कितने आगए चार लाक यह चार लाक 60,000 माइनस कर दो क्या इंट्रस्ट कितना है हमारा निकाल लिया था साथ हजार और यहां भी साथ हजार यह क्या आ गया हमारा EBT EBT क्या आ गया हमारा 3 और यह आ गया पूरे अब माइनस क्या कर दो यहां से टेक्स कर दो टेक्स क्या दे रखा है हमारा 35% निकालो 35% 35% टेक्स निकालो 3.4 इंटू में 35% एक लाक उननिस अजार ठीक है माइनस करने के बाद आ जाएगा 2.21 लैक यहनि 2.21 चार लाक पे 1.4 लैक और माइनस करने के पाद 2.6 लैक यह जो है न यह अर्निंग इसे अब EPS कहेंगे हम अब वैसे EPS कहना टेक्निकली एकदम अगर आप कोई बच्चा जाता है तो वो डिटेल में गलत लेकिन FM में चलता है इसे बोलते अर्निंग फोर एक्यूटी शेयर और EPS कैसे निकालते हैं जब हम इसको डिवाइड कर देंगे नंबर आप शेयर से तो EPS आएगा बस इतना है लेकिन बात तो वही आना है परसंटेज चेंज करने के बाद ठीक है एक तो आपके पास यह पता चल गया डिफरेंस लेके एक आप किसकी मदद से निकाल सकते हो डिएफल की मदद से लेकिन डिएफल वाले केस में आपको परसंटेज चेंज किस चीज का भी चाहिए होगा EBIT का भी चाहिए होगा आपको तभी निकाल सकते हो ऐसे situation में मैं क्या करूँगा simply difference लेके निकाल लूँगा percentage change in EPS is equal to आपका क्या होगा difference amount किसका EPS का difference EPS divided by base EPS into में 100 तो सब difference कितना है 221 और 260 के बीच का difference कितना हो जाता है 19 19,000 divided by 221,000 into में 100 बताइए क्या आगया इसका दूसरे method से करना चाहते हैं करो नहीं तो मैं तो कहूँगा ज्यादा उलजने से अच्छा है कि simple अगर सारा data available हो ना एक question दिखाऊँगा उसमें मैं बताऊँगा तो वहाँ वो formula काम आएगा आपका अगला कहता है degree of operating leverage of two level दोनों level पे तो भाईया इसलिए तो data तयार करा हमने दोनों level पे degree of operating leverage easily बना सकते हैं ठीक है ना चलिए D.U.L Sir D.U.L कैसे निकालोगे अब सबसे पहले ये divided by ये इसको नाम दे दो A इसको नाम दे दो B इसको नाम दे दो C तो A अपॉन में B निकाल दो दोनों का 6 बटे में 4 1.5 इसका बता दो अब 6.6 divided by 6 हाँ ये 29 होगा 49 होगा साइद बच्चे कह रहे हैं 49 चलो ये 49 होगा फिर ये 39 कह रहे हैं इसको चेंज कर देते हैं अब डिवाइट कर दो और इसका भी आंसर बच्चों ने बता दिया सर ये आएगा हमारा ये 17.6 बता रहे हैं देखना ठीक है और इसका भी बता दो डिफ्रेंस गलत ठीक कर लिया गुर्ण गुर्ण मैंने सभी मैंने ठीक कर लिया ठीक है अब ये बता दो ये क्या है आगे डिफ्रेंस बताओ वन पॉइंट निकाल रहे हो या फिर ऐसे ही निकाल रहे हो न वो रतन दीप येस येस परभात गुन गुन ठीक कर लिया मैंने चलो दो पॉइंट ड़न कर लिया देखो कितना आसान था तीसरा डिग्री ओफ फाइनेंशल लीवरेज मेरे को पता था इसलिए न जब लिवरेज वाला कुशर्ण आता है तो डेटा थो पहले तयार कर लिया करो अब जो बच्चा पहला कुश्च रेगा पहला निकालेगा फिर दूसरा करेगा अरे ये भी करना है पिर तीसरा करेगा इससे अच्छा एक डेटा हमारा यह तयार होता है नहीं, जो मर्जी पूछ लो भाई, फटा-फट निकाल लेंगा, बस पॉर्मूले लगाना है फिर तो, तो अब क्या निकाल लेंगे हम DFL, क्या हो जाएगा B बटे में C, बताएगे, 1.4 आ गया, इसका अगला भी बताएं भ वन पॉइंट, लो तीनों आंसर्स दे दिया हमने, और कुछ नहीं था इसमें, बताएगे किसी बच्चे को कोई डाउट, इस कोशन में, एक स्टुडेंट पता नहीं, 1.17 कह रहा है, किसका आंसर एक बार चेक करो भाई, गलत तो नहीं बताया अपने, किसका, इसका, 1.7 है ये, फिर गलत क्यों बताया है, इसका, 1.7 है, जिनके पास बुक है, बुक में भी आप आंसर्स चेक कर सकते हैं, एक तो ये सबसे ज़्यादा न, ओनर्स वाली बुक देखा है, बहुत बच्चे परिशान रहते हैं, इसका कुशन कहां से शुरू हो रहा है, खतम कहां हो रहा है, आंसर शुरू कहां से है, लेकिन अभी तक टेक्समें को ये बात समझ में नहीं आ रही कि बच्चे कितने प पार्ट कवर कर लिया इसमें, क्लियर, और मेरा मानना है आपके एक्जाम में इसी टाइप के कुशन इस बार आने के चांसे ज़्यादा बनते हैं, इस बार, कि तीन चार चीजे पूछ लिया, और क्यूंकि आपका कुशन पंदरा या बीस, दो में से एक मान के चलो आता है, तो ये बारा नमबर का आएगा, तो चार-चार-चार नमबर का दे देना होगा, क्लियर, पिछले कुश्चन का परसंटेज चेंज इन इपिएस यही तो निखाला है, पहले भी ऐसे करा था, अब भी ऐसे करा है, पिछला एक एडवांस बताया था, अभी आगे आ जाएगा हो, चलिए सर, अब मेरे को लग रहा है, बहुत तेजी में नहीं चल रहा है, बारा, सर कुश्चन पढ़ लेते हैं, कहता है, following information available in respect of, आपका एक कंपनी है, दद, PVR दे दिया profit volume ratio, इसका मतलब सर यह कौन सा ratio है, पता है? याद करो, सारी classes इसलिए मैं पहले बता चुका हूँ मैं चीजों को, contribution ratio है, अब सर इसने तो answer ही दे दिया, answer ही दे दिया इसने, operating leverage निकालना सीखते थे, यह दे रहा है हमें, financing leverage निकालना सीखते थे, दे रहा है, interest liability दे दिया इसने, tax rate दे दिया इसने, number of equity दे दिया, अब क पूरा detail आप तयार करो, इसका कहना यह, कोई बात नहीं, बड़ा असानी से कर लेंगे, हम इसके पूरी के पूरे detail को तयार हो, अगर आप इस format को, आपको याद होता है, जितने बच्चे देखो, नए daily बच्चे enroll करते हैं, कुछ बच्चे लेट आ जाते हैं, तो मैं कहूंगा, अब तो भाई, थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ चुके हैं, अगली class में जब हम नय चप्टर स्टार्ट करेंगे, तो उससे enroll हो जाएंगे, समझ में आ जाएगा, सबसे पहले मैं format बना लूँ, simple, सर, sales, minus क्या करते हैं, BC, क्या आता है हमारा, contribution, minus क्या करते हैं, EBIT, अरे, minus EBIT थोड़ी करते हैं, minus क्या करते हैं, fix cost, कोई आएक है, fix cost, क्या आएगा आपका, EBIT, minus क्या करेंगे सर, interest, क्या आएगा हमारा, EBT, minus क्या करेंगे हम, tax, क्या आएगा हमारा, EAT, और इसी को हम कर देंगे, earning for equity, यह बनीगा income statement, इसको हम divide कर देंगे, किस से सर, number of, share से, तो क्या जाएगा, EPS, अब बस fill in the blanks हो गया, question तो, जो जो दे रखा है, detail put करते जाते हैं, sir, number of equity, sir, आपका tax rate 30% दे रखा है, interest दे रखा है, कितने आठ हजार, interest क्या है, 8000, अब interest कुछ में use होता है, कौन से leverage में, operating leverage में, financing leverage में, financing में use होता है, अब DFL का formula open करो, क्या होता है हमारा, अब मैं इसको थोड़ा style से बदल के करता हूँ, मैं कर देता हूँ, EBIT divided by EBIT minus interest, थोड़ा style change कर दिया, यही है न, क्योंकि interest factor दे रखा था, तो हमने क्या कर रहा सर, interest थोड़ा सा unique कर दिया, बता इस formula में कोई कमी है, या वही थोड़ा से explain कर दिया, वही है से, अब हमें DFL पता है, DFL क्या दे रखा है हमे, financial leverage 1.421 is equal to EBIT question mark है, तो EBIT को EBIT छोड़ देते हैं, नीचे भी EBIT question mark है, EBIT रहने दो, minus में interest दे रखा है, 8000, cross multiply करने में तो हम सुरू से expert है, तो इसको करेंगे तो 1.421 EBIT, पहले इसको मैंने इस से किया, फिर इस से करो minus के, करो बताओ क्या आता है, 11000, 68, यह आ गया, is equal to क्या रह जाएगा, अकेला रह जाएगा, और जिसके आगे कुछ नहीं होता है, उसके आगे कौन होता है, उसके आगे होता है, एक, भगवार नहीं होता है, उसके आगे एक होता है, अब कुछ बच्चे बता रहे हैं सर 27000, कुछ multiply गलत तो नहीं करा है, अब देख लो, चेक कर लो, अच्छा contribution बता दिया सायद सीधा, चलो देखते हैं, अब हम क्या करेंगे, अमाउंट को एक साइड बिना एक्स वाले जैसे हम पहले कर दे थे, इसको अगर हम इधर लेक्या आए, तो हमारा क्या आजाएगा, EBIT, लेकिन 0.0 is equal to, अब सर EBIT का अंसर निकाल लो, मैं बहुत डिटेल में कर रहा हूँ, शॉटकट भी कर सकता था, divided by, चलो अब बता दो, 27,000, दो छोड़ो ना अब, एक दो रुपर छोड़ो, वो पॉइंट के विज़सा आगया हो, ठीक है, तो 27,000 बच्चों ने निकाल दिया EBIT, तो सर, एक चीज़ पता चल गया हमें, अब इससे हमें ये भी पता चल जाएगा, बनता जा रहा है, रास्ता बनता जा रहा है, कितने, 8,000 माइनिस करेंगे तो, 19,000, सर, टेक्स रेट कोश्चन में गीवन है 30%, मजे की बात, तो 5,700, माइनिस करेंगे तो क्या आजाएगा, 13,000, 300, EPS तो ऐसे ही निकल लिए देख लो, डिवाइड करना है बस है न, इसको थोड़ा उपर करो भाई, अच्छा नहीं लग रहा है, इतना नीचे है न, चल ला, EPS बात में करेंगे, अब इससे हमें उपर जाना है, अब उपर जाने के लिए, हमें इसका परसंटेज दे रखा है, कॉंट्रिबीशन का, कॉंट्रिबीशन का परसंटेज के इतना है, 40, लेखिन सर, कॉंट्रिबीशन पता तो चले, अब कॉन मैं आप से पूचना चाहता हूं, कॉन बच्चा बताएगा vari speculate कॉस्ट का परसंटेज, variable cost का percentage क्या होगा question में दिया है क्या variable cost percentage नहीं दिया हमने starting में देखा था हम hundred में से minus करके कर सकते थे थे न तो यहाँ पर क्या percentage होगा हमारा very simple अब sir ये दोनों जो बीच में fix cost आ रहे हैं और fix cost का involvement पता है किस में होता है operating leverage में अब operating leverage का formula open करते है next page पर चल लेते हैं operating leverage क्या कहता है contribution थोड़ा style change कर सकते है वैसे EBIT तो पता ही है वैसे भी छोड़ो style change करने की जुरत नहीं है नहीं तो मैं चाहता नहीं तो इसको ऐसे भी कर देता contribution रखता और divided by contribution minus FC कर देता ठीक है तो जैसे पिछले आले सवाल में किया था ये भी लेकिन अब हमें EBIT पता है तो directly contribution निकाल लेंगे हम तो सर DOL क्या पता है हमें सर देखिए DOL दे रखा है 1.5 1.5 is equal to contribution नहीं पता तो रहने दो सर EBIT आपने 27,000 निकाल आना है साइद multiply करो क्या आ गया 40,000 500 आ गया contribution अगर आप formula पर आ जाएं तो ये पता चल गए आपको 40,000 500 तो अब इनके बीच में क्या रहता है fix cost ही रहता है क्योंकि आपका ये 45,000 आया और ये 27 है तो कुछ minus करके आया होगा और that is जो minus किया होगा वो क्या होगा सर हमारा fix cost होगा तो fix cost कितने बनगे बताओ 13,500 बच्चो का जवाब भी आ गया है 13,500 अब सर ऊपर जाते है अगर आपको ये पता है तो आप कुछ पर निकाल सकते हो direct जाके ठीक है कैसे बताया था formula को रखने के लिए मैं इधर कर देता हूँ formula को रखने के लिए आपको याद होगा मैंने बताया आपको चालिस पान सो है ये और sales डारेक्ट निकाल सकते हैं कितने percent के बराबर है 40 और आप अगर variable निकालना चाहते हो तो उपर 60 रख दो और अगर आप sales निकालना चाहते हो तो उपर क्या रखो 100 यानि sales का हमेशा percentage क्या ले लेते हैं हम 100 ले लेते हैं तो बताओ क्या निकालने sales या variable sales चलो निकालने sales फिर difference ले लेंगे कितने होगे बताओ एक लाख एक लाख अब इनके बीच में क्या होगा difference variable cost या तो आप इसका सीधा 60% निकाल लो या इन दोनों के बीच का difference ले लो कितने बच्चे तो बता रहे हैं एक लाख ग्यारा हजार दोसो पचास कुछ बच्चे एक लाख बारा सो पचास भी बता रहे हैं एक लाख बारा सो पचास जादा बत चोगा है वही है चलिए समाज में आ गया अब देखो स्टार्टिंग में थोड़ा सा मुस्किल लग रहा था लेखिन हमारा ये जो format बनाया है न हमने ये best है आप एक बार इसको बनाओगे न तो सीधा सीधा आपको पता चलता जाएगा इससे ये निकलेगा इससे ये निकलेगा और बड़े आसानी से ये हो जाएगा क्लियर चले अंगले सवाल पर चलते है किसी को doubt है इसमें बता दो फटा फट से variable cost कैसे आया सर आप difference भी ले सकते है variable cost में या आप इसका 60% भी ले सकते है ये कैसे आया मैंने इधर green marker से करा हुआ है दूसरा कैसे आया सर इधर करा हुआ है चिंता की कोई बात नहीं है किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताईए clear है समझ में आ रहा है पूरा आगे देखें अच्छा EPS रह गया EPS भी बताई दो भाई 10 से divide कर दोगे तो 1.33 hand raise का कुछ बच्चों का आ रहा है तो hand raise सबसे last में लेंगे जब chapter पूरा हम कर लेंगे न तो फिर मैं आराम से बैठ हूँगा और आप से फिर discuss कर लूँगा पॉइंट क्या बता दिया 0.412 0.421 कैसे आया कौन सा 0.421 अरे इसमें से माइनस किया न ये देखो ये equation ये देखो ये पूरा एक equation है इस equation को solve करो आ जाएगा ये एक है EBIT में से माइनस करोगे तो आ जाएगा इस equation को solve करना आ जाएगा next page done ये देखे अब बच्चे कहेंगे सर हमें कैसे पता चला पहले कौन सा formula open करना है आप दोनों में से कोई भी कर सकते हो लेकिन हमेशा ध्यान रखना है हमें उसी formula को पहले लिखना चाहिए जिसकी कोई एक जानकारी दो जानकारी गीवन हो क्योंकि दो information अगर उससे related गीवन होता है तो तीसरा find किया जा सकता है हमारा contribution पे 40% निकाला है यह रहा आपका 40-500 contribution निकाल लिया था उसके divided by 40 into में 100 percentage को reverse करके directly sales निकाल लिया है हमने चली अब आगे चलते हैं अब आपका निकाल आपका निकाला है बस 16 कुश्चन है फिर आज ही खतम हो जाएगा चलिए एक बार कुश्चन पढ़ लेते हैं कहता है यह तो बना के दे रहा है हमें पूरा फॉर्मेट क्या कहता है using the concept of financial leverage को ध्यान रखते हुए by what percentage will be taxable income कहता है what percentage will the taxable income taxable income का मतलब आपका वो income जिस पर tax देना है यानि EBIT taxable income का मतलब क्या होता है क्योंकि tax किस पर sorry EBT tax किस पर देते हो आप EBT पर क्योंकि आपने अभी निकाला न earning before interest and tax के बाद फिर interest minus करते हो तो क्या आप EBIT पर tax देते हो नहीं देते सर पहले interest minus करते हो तो taxable income if EBIT increase by 6% बोलता है अगर हमारा EBIT increase हो जाए 6% तो taxable income बताओ तो taxable income का मतलब आपसे देख रहे हो कितना घुमा के पूछ रहा है वो आपसे पूछ रहा है EBT क्या पूछ रहा है EBT कहता है अगर हमारा 6% से increase हो जाए क्या increase हो जाए 6% से हमारा EBIT तो बताओ के हमारा EBT क्या होगा अभी बता देंगे निकालके पहला question हो गया यह ठीक है अगला कहता है using of concept of operating leverage where the percentage will EBIT increase if there 10% increase in sales कहता है अगर sales में 10% का changes आए तो आप मुझे यह बता दें कि EBIT में कितना percent increase होगा ठीक है कितने percentage increase होगा और यह भी percentage में पूछा है अब change वाला formula लगाएंगे और फटा फट निकाल लेंगे लेंदी वाले तरीके से नहीं करने वाले क्योंकि हमें DFL चाहिए और हमें एक percentage जो दो percentage given है एक DFL यह DOL निकाल लेंगे और percentage change in EPS और जो भी given है उसके साब से निकाल लेंगे फटा फटा कहता है जो हम एक नए टेबल बना के बोलते हैं कि यह ऐसे ऐसे बढ़ा है जो डिटेल में हम कर रहे थे तो वो verify कहलाता है तो सबसे पहले तो simple सी बात है हम income statement बना लेते है सर इस pure chapter formula भेज देना मैंने लिख दी है आप note कर सकते हो बाकी मैं लिख आप side पढ़ा होगा मैं भेज दूँ आपको formula तो मैंना इसको देखो दोनों से करके दिखा देता हूँ अब यहाँ पे सबसे पहले present जो की दे रखा है हमें क्या दे रखा है सर sales दे रखा है और मैं न थोड़ा सा जो जो requirement होगा न detail इधर चलते जाएंगे ठीक है क्या दे रखा है हमें sales, sales कितने हैं सब कुछ दे ही रखा है फिर भी हम लिख लेते हैं sales दो लाग एक बार इस format को लिख लें minus VC कितने हैं और इसके मजे की बात है यह दे दिया है आपको तो minus करोगे तो contribution आ जाएगा 41 यह आ गया contribution और यह कितने percent होगा मैं बस knowledge test कर रहा हूँ 70% ठीक है लिखना नहीं है आपको बस मैं एक knowledge के purpose के लिए आपको लिखता जा रहा हूँ minus fixed cost fixed cost question में given है एक लाग minus करोगे तो क्या हैगा 40,000 that is EBIT minus क्या कर दो sir interest minus कर दो interest क्या है question में 5000 क्या गया हमारा 35,000 यह क्या हो गया हमारा EBT या फिर taxable income एक और नाम सीखा हमने इसमें इसी को क्या बोलते हैं taxable income अब tax दे रखा है आपको जो भी अब tax लगेगा ना तो इस पे लगेगा हलागि हमें बोला हुआ नहीं है अब हम simple simple तीन चीज़े निकाल लेते हैं sir क्या निकाल लो DOL कुछ बच्चे last में देखेंगे ना बोलेंगा पता नहीं क्या चल रहा है DOL Degree of Operating Leverage Degree of Financial Leverage फटा फट आंसर बता दो आंसर बता फटा फट sir please program वालो के book के pdf pdf कहां से आएगा book खरीद नहीं पड़ेगी book के pdf किसी का नहीं है खरीद नहीं पड़ेगी book तो कितने three point और DFL one point one four सही सही बता रहे हो न DCL DCL three point हाँ वही हो गया चार ही हो गया nine nine चार ही हो गया लोग चार लिख देता हूँ ठीक है अब हम question पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे दोनों तरीके से करके दिखा दूँआ long भी और short भी और short की बात करूँ पहले short कर दूँँ पीछे अगले page पर short कर देता हूँ अगले page पर short करेंगे फिर यहाँ पर long process कर दूँआ और मेरे हिसाब से तो short ही कर देना ज्यादा benefit रहेगा सबसे पहले क्या दे रखा है यह percentage change in कहता है कि आपका क्या percentage change होगा EBT में अगर हमारा EBIT का 6% increase हो जाए DFL से related है DFL का एक और formula होता है percentage change in EBT divided by percentage change in EB अब सारी जानकारी given है DFL निकाल लिया बही क्या निकाला 1.414 is equal to EBIT का percentage change नहीं पता यही तो पूछा है सारी EBT का मैंने EBIT EBIT दे रखा है कितने percent 6% multiply कर यह 6.84 यह आगया low answer यह ज़्यादा बढ़िया है आपको इसी को follow कर लो जब percentage वाला हो सीख तो दोनों ही लिया आपने मैं detail वाला नहीं कर रहा है verify वाला अगले page पे कर देंगे आपको बता दूँँँआ आप खुद कर लोगे verify अब दूसरा बोलता है what the percentage leverage आप operating leverage के हिसाब से बताईए और नहीं भी बोलता तो भाई है यहाँ पे बोला है इसने financial leverage से बताओ यह line नहीं भी लिखता तो हमारे पास दिमाग है यह दोनों इसी के बीच का बात कह रहा है तो हम निकाल लेंगे ठीक है न यहाँ कहता है operating कहता है what percentage change अगर हमारा sales कितना increase हो जाए 10% तो सर हमारा operating leverage का formula होता है percentage change in EBT EBIT divided by percentage change in sales यह आगे आपका 3.5 percentage change in EBIT क्या था सर percentage change in EBIT 10 है नहीं sales दे रखा है यह तो निकालना ही है भाई divided by यह 10 है तो 35% आप answer को भी match करते जाएएगा अपने book से ठीक है अगला क्या कहता है using the concept of leverage बोलता है भाई यह leverage का concept लगा लो जो मन में करता है what the percentage taxable income taxable income या नहीं फिर से क्या पूछ रहा है वो यह क्या percentage change होगा अगर हमारा क्या change हो जाए sales by 6% sales कि से change हो जाए हमारा 6% तो मेरे हिसाब से आपको थोड़ा थोड़ा याद हो तो combine leverage में sales भी आता है combine leverage में क्या क्या आता है sales भी और ebt भी आता है dcl क्या होता है percentage change in ebt divided by percentage change in sales के लो country के लो मैंने बताया था चलिए dcl के है चार और percentage change in sales आपको दे रखा है कितने है 6 और percentage change in ebt तो 24 आ गया लीजिये जी फटा फटा आंसर बुक में साहथ मैंने 0.99 को कुछ change किया था तो 24.1 या 23.99 ऐसा कुछ आ सकता है हमने तीनों के तीनों के जवाब दे दिये अब ऐसा कुछ बचा ही नहीं के इसको जवाब दे और कहता है also verify verify का मतलब आपको तीन कॉलम और create करने होंगे सुन लो नहीं लास्ट वाले को verify खोलता है एक कॉलम और create करने होंगे लो मैं करी देता हूँ verify मैं verify करने के लिए इधर कॉलम ही बना लेता हूँ side हो जाओ भाई और इधर कॉलम एक यह वाला जो कॉलम बना रहा हूँ मैं यह verify के लिए बना रहा हूँ कितने percent sales increment लगा 10% यानि कितने हो जाएंगे अब ध्यान देना मैं जल्द यल्दी कर दूँ है इसको sir sales में increment क्योंकि इस पाले question में सिर्फ verify बोल रहा है sales में increment 6% है बढ़ी बताते जाओ मैं 10 कर देता भी 6-12, 2,12,000 हो जाएगा यह हाँ के नहीं तीसरे point को verify करना है बस ठीक है इसके बाद अगर यह है तो इसका 30% निकाल लो कितने हो जाएंगे 4-12, 4-3, 12 का कितना होगा 30% हाँ आइ क्या बात कर रहे हूँ 12 यह होगा अब बताओ माइनस करके और माइनस करो यह इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट आ गया अरे यह भी माइनस नहीं कर पा रहे है 5000 माइनस करो चलो बन गया इस statement अब verify कर दो कितना change होगा तो हम कैसे निकालते थे difference ले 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 थे दोनों में तो कितना difference हुआ percentage change in EPS या EBT कह लो तो difference amount हो गया हमारा 35 और 43 कितने होगा difference लेना divided by 35 और 8 और into 100 तो क्या आजाएगा सहाब verify होगा बस practice देखो करना पड़ेगा मेरे हिसाब से जितने भी बच्चे regular class में starting से तो उनको लगेगा हाँ question जैसे जैसे मैं कराता जा रहा हूँ तो clarity बढ़ती जा रही है एक बार आप भी इस question को practice करोगे तो बिल्कुल लगेगा ये तो आसाने होई गया ये ठीक है question number था 14 किसी को doubt है क्या 24%, 43,500 48,400 सभी बच्चों ने निकाल के बता दिया था चलिए अरे अगला question 15 16 में क्या है 16 भी कर देंगा 2 मिनिट का काम है चलिए find the operating leverage data given है sales, variable cost, fixed cost ये लो एक पार्ट दूसरे पार्ट में कहता है find the financial leverage अगर data given है net worth debt equity ratio given है और interest given है आपको rate और operating profit operating profit का मतलब होता है सर EBIT EBIT ये सारे नाम जो लिख रहा होना ये सारे आपको पता होना चाहिए operating profit का मतलब क्या होता है EBIT कहीं पर आप जब notes बनाऊगे तो जितने नाम लिखे हैं उनके different क्योंकि paper में कोई भी नाम use हो सकता है आपका चलिए फटा-फट से पहले statement ही बना ले हम ये दो question है ना सारे दो पार्ट है ना तो statement काई को बनाए फिर formula लगा के कर देते ना फिर भी एक तो छोटा सा बनाना पड़ेगा नहीं बुक में तो देखो बहुत चीज़े short में भी कर देते हैं मुझे तो detail में कराना पड़ता है ना sales बताईए कितना है sir minus में VC कर दीजिए 60% that is बचा कितने 20,000 यह आगया country minus कर दीजिए FC 12,000 that is आगया 8,000 यह आगया EBIT और DOL निकाल दीजिए country divided by EBIT करें डिवाइट करो डिवाइट एक बार 2.5 आगया पहले एक आंसर अब देखो debt equity ratio का formula लिख देता हूँ आपके लिए नई बात नहीं है यह इसका formula होता है debt upon में यह आपने 12 वी class में करा हुआ है और अभी semester में corporate में भी कई जगह पर पूछा गया है यह debt equity ratio और even though question भी आ गया था ratio का एक बार तो debt equity ratio का formula जिसको नहीं पता पहले नहीं पढ़ा हुआ तो simple सी बात एक formula होता है हर ratio निकालने का debt equity का debt upon में equity बस एक ही formula है यह इसके अलाबा कुछ नहीं है अब debt equity ratio आपको दे रखा है 3 by 1 is equal to debt नहीं पता debt का मतलब debt और sir यहाँ पे आपका net worth का मतलब होता equity net worth का मतलब होता equity हमेशा याद रखना मैं कुछ चीज़े नाम लिखता जा रहा हूँ equity कितने है तो debt निकल जाएगा यहाँ से sir debt क्यों निकाल रहे हो sir interest निकालने के लिए क्योंकि degree of financial leverage पूछ लिया इसने और financial leverage के लिए आपको बनेंगे 75 लाग आ गया sir debt का percentage दे दिया 12% तो interest क्या आ जाएगा यहाँ नौ लाग अब question number part number two करते है sir हमें EBIT पता है सवाल में operating profit दे रहे कितने लाग रुपई है 20 लाग इसको दूसरे मार्कर से कर लेता है इसको white से करते हैं ठीक है और interest पता है हमें निकाला है sir पता नहीं था निकाला है कितने आ गये 11 लाग यह क्या आ गया अब तो divide कर दो 1.91 हुआ कुछ आएगा देखें अरे 20 divided by 11 कर दिया करो 0 भूल जाए करो 1.81 क्यों लगा लेगा ठीक है सभी बच्चों का अंसर आ गया है यह question भी done नीशू आपका 9-1 आ रहा है 9-1 नहीं आना चाहिए 8-1 आना चाहिए चलिए last question question में क्या कहता है the following detailed banker given है कोई बात नी operating leverage financial leverage interest दे रखा है corporate tax का मतलब income tax ही होता है income tax को ही corporate tax बोल देते हैं इसके बाद variable cost percentage sales 60% prepare income statement of the company मैं पता इसको क्यों कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैंने आपको दिया तो बच्चा doubt लियाएगा और फिर अगली class में मेरा मन है मैं new chapter कर रहा हूँ हाला कि यह सेम टाइप का question किया है शायद हमने आजया ना पहले format बना लेते हैं सब sales minus variable cost क्या आएगा contribution minus FC क्या आएगा EBIT minus में interest क्या आएगा EBT और कुछ पूछा इसने prepare income statement करना EBT tax दे रखा है minus में tax आजाएगा EAT अब जो जो जानकारी है सामने fill करता जाऊँगा सार interest दे रखा है 20 लाग interest दे रखा है ठीक है अब सार कौन सा formula open करें operating and financing financing leverage क्योंकि interest है DFL divided by minus interest यह formula बना लिया हमने सार DFL कितना है हमारा पता है दो यह असान है EBIT divided by EBIT minus 20 लाग cross multiply करो 2 EBIT minus 40 लाग is equal to EBIT अब इधर minus करोगे तो बचेगा केला EBIT is equal to 40 लाग plus में हो जाएगा तो EBIT आगया हमारा और यह आता है minus करने के बाद तो इसको minus करने के बाद आ जाएगा tax दे रखा है आपको 50% तो 50% आएगा इसमें तो calculator भी नहीं चाहिए अब उपर चलते है FC दे रखा है नहीं दे रखा FC के लिए कौन सा formula लग आ ले DOL E contribution सर उसका depth बता दो एक पर 6.1 अभी बता देते है Contribution divided by EBIT 3 is equal to country EBIT क्या था? 40 लाग Multiply करो 1.120 लाग 1 करोड बीस लाग यानि 120 लाग या आगे 120 लाग 120 लाग अब FC क्या आएगा? 80 लाग सही तो है? अब इसके बाद हमारा variable cost कितने परसेंट है? तो ये कितने परसेंट होगा? तो निकाल दो आप 100% sales हो जाएगा 120 लाग इंटू में 100 डिवाइड बाइ साथ साथ है ना? ने चालिस तीन सो लाग है ना? और 60% निकाल दो 180 लाग तो 120 लाग हो गया? 3 करोड 1.2 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है पर्थम ने बोला सर उसका एबिट बता दो एक बार किस question का आप question number भी लिख दो ठीक है? आगे आएं? सारे question हो जाता है अब एक बार starting से देख रहे हैं कोई बीच में रह तो नहीं गया? एक question रह गया था मुझे याद है? नहीं एक और भी रह गया वो homework में दुआँ यह रह गया इस question को देखके ना बच्चे डर जाते है सार कौन सा question है जिसको देखके डर लग जाते है बच्चों को? यह और paper में आया हुआ है यह question और इतना आसान है formula put करना है आपको change in sales दे रखा, change in EBIT, change in क्या निकालना है देखो? operating leverage तीनों का हैं? दो यह combine leverage तो formula हर किसी का अलग अलग निकालोगे यानि आपका मैं सिर्फ firm A का बता दूँ A का क्या आएगा operating leverage? क्या होता है formula percentage change in EBIT divided by percentage change in sales है ना? तो सर पहले point का देखो एक answer क्या आएगा? percentage change in EBIT दे रखा है 25 divided by 27 आंसर बताते जाओ B का क्या आएगा? 24 divided by 25 C का क्या आएगा? 21 divided by 23 D का क्या आएगा? 23 Divided by 21 फटा फट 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 बता दो 9 2 0 point 0 point रुक क्यों गया? अभी तो फटा फट बता रहता है 9 5 DFL homework हो जाएगा DFL भी? तो आपको ये question देखके वैसे मुश्किल लगेगा जिन बच्चों ने percentage change वालो formula ना किया हो क्योंकि बहुत बच्चों ऐसे करते हैं first class देखा यार सब समझ में आगे छोड़ो आगे बढ़ते हैं ये chapter तो होई जाएगा फिर वो percentage change वाला यहां पर काम आगा दूसरा कोई तरीका ही नहीं है सर इसका ठीक है? चलिए ये भी हो गया आप देखते जाते हैं कौन सा रह गया कौन सा रह गया ये भी कर लिया ये homework दिया था हो गया था ये तो आसान था पिछली क्लास में बता दिया बच्चों ने हो गया ये भी हो गया था क्लास में हो गया ये तो ये homework दिया था बताओ हो गया 6.9 6.9 हो गया ये सर सर 6.10 में percentage change in EPS 91,000 कैसे आया? अरे 91,000 तो difference था अभी आ रहे हैं आगे अब ये question रहे गया ये कह रहा है 91,000 कैसे आया? और 91,000 देखो ऐसे आया इन दोनों का difference 91,000 है ठीक है? अब ये question homework है मैं इसको बताता हूँ कैसे करना है? देखो fixed cost दे रखा है आपको कितना? fixed cost ध्यान दे ना बहुत simple question है मैं करवा नहीं रहा इसलिए fixed cost कितना है? एक बार आपको plan 1 के साथ ये fixed cost लगा के करना है एक बार plan 2 के साथ ये fixed cost लगा के करना है एक बार plan 3 के साथ ये fixed cost लगा के करना है पूरा sir debt किसके interest के काम आ जाएगा निकालने के? equity question में क्या कहता है? x, y, z 3 financial plan 1, 2, 3 plan है calculate the operating financial leverage or firm basis following information available ठीक है? आपको unit of production दे दिया selling price दे दिया variable cost दे दिया ये तो given है एक fixed cost से कितने question बने? 3 फिर अब दूसरे fixed cost को उठाना है फिर 3 बार करना है कितने question होगे? 3 और 3 6 अब फिर इस fixed cost को निकालना है फिर 3 बार करना है यानि sir ये अकेला no question के बराबर है नहीं आया हुए exam में पिछले साल मेरे ख्याल अभी तो मैंने solve करके दिया था ये paper में कब दिया था साइद पिछले से पिछले साल ही आया था exam में ये paper में मैं paper बना रहा था तो मैंने देखा था कि इसमें solution जब मैं कर रहा है तो I.I. ऐसा नहीं है बोलना कर नहीं आया हुआ आया हुआ हुआ BCD में Sir value गलट डाल दिया है मैंने बच्चे कह रहे हैं Sir BCD में value गलट डाल दिया चलो चलो देखते हैं आप लोग ध्यान नहीं देते हैं ओफ्लाइन वाले बच्चे ओनलाइन वाले ज्यादा अलर्ट है B में क्या डाला 24 अरे हाँ यह 24 ले लिया 32 लेना था न भाई यह सब गलट हो गया क्योंकि मुझे लेना था 32, 36 और 40 ठीक है तो सही हुआ गलट homework में मिल जाएगा आपको ठीक है वो value गलट ले लिया 6.9 का interest वाला पार्ट बता दो 6.9 सर अगली class में नए chapter करने वाले हम बिल्कुल है 6.9 में interest वाला पार्ट देखे बता देते हैं अभी लेते हैं hand raise वालों का भी doubt लेते हैं देखो debenture दे रखा है आपको और यह दे रखा है आपको loan का amount तो company A का कैसे निकलेगा चार पांच और उसके उपर बारा परसेंट तो interest रा जाएगा सर चार और बारा परसेंट कितने बनते हैं 48 यह company A का बन गया और company B का ऐसे निकाल दोगे चे लाग पचास अजार पे इंटू में बारा परसेंट बारा परसेंट ही न हाँ जो भी आएगा whatever यह interest आजाएगा सर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की लाइव क्लास नहीं होंगी सुनेना अठातर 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 यह बता दिया यह 78 आएगा यह 78 आगया जिस बच्चे का डाउट था क्लियर हो गया हो सर कैपिटल का क्यूं करना है कैपिटल का थोड़ी किया है मैंने कैपिटल का कोई काम नहीं है यहाँ ऐसाच कोई काम नहीं है रोल ही नहीं है कोई भी कैपिटल का